हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग जो CSAT के मैथ्स और रीजनिंग के पोर्शन के कुछ क्वेश्चन आते हैं, अराउंड एवरी ईयर 20 तक क्वेश्चन ऐसे होते हैं, plus minus two is always there, जो बहुत ही बेसिक LOGIC से सॉल्व कर सकते हैं हम लोग। जैसे मैंने ट्वेंटी का पेपर से और ट्वेंटी वन के पेपर से और जो ट्वेंटी टू है, मतलब जो कंटेम्प्रेरी पैटर्न है उससे अराउंड फिफ्टी क्वेश्चंस निकाले हैं। एंड फिफ्टी क्वेश्चंस में हम लोग कुछ TECHNIQUES यूज़ करेंगे। मतलब जैसे आप अगर आर्ट्स बैकग्राउंड के हो या फिर आपको अभी भी CSAT में इशू है, तो I think ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है कि आपको मतलब बहुत ईजी निकल जाएंगे। जो बीस क्वेश्चन है ना, ऐसे क्वेश्चन होते हैं कि they are the low hanging fruits, मतलब उनको आइडेंटिफाई करना है प्लस उनको सही करना है, गेटिंग that. और उनमें सब में एक चीज़ फॉलो करनी है जो मैं इस पर्टिकुलर चीज़ में डिस्कस करूँगा कि और हर पेपर में अराउंड जैसे fifty five question generally they are asking from reasoning and quants portion, तो बीस क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि अगर आपको अभी भी कुछ नहीं पता है ना, तब भी आप उनको सॉल्व कर सकते हो, गेटिंग that. फिर उनके वेज क्या है वो मैं हर क्वेश्चन में जब डिस्कस करूँगा तो आपको बताते रहूँगा कि आप इस क्वेश्चन को ऐसे करना है, लेकिन ब्रॉडली हर क्वेश्चन को आप रेशियो के हिसाब से कर सकते हो। करेंगे कैसे वो हम लोग देख लेंगे कि रेशियो में ब्रेक करना है, जैसे हंड्रेड परसेंट होता है, ठीक है, अगर वो बीस परसेंट के हिसाब से बोल रहा है, मतलब बीस परसेंट हंड्रेड परसेंट का पाँच रेशियो होता है, गेटिंग that. अगर पच्चीस के हिसाब से पूछ रहा है पच्चीस परसेंट तो, तो वो तीन रेशियो बैठेगा, तीन नहीं सॉरी चार, ठीक है। अगर आपको जैसे ये पूछ रहा है कि आ, किसी रेक्टेंगल रेक्टेंगल का जैसे एरिया अगर बीस परसेंट बढ़ा है तो बीस परसेंट मतलब पाँच का छः रेशियो होगा, गेटिंग that, क्योंकि बीस परसेंट रेशियो होता है एक के हिसाब से और जो पच्चीस परसेंट होता है वो होता है तुम्हारा चार के हिसाब से, अगर तुम ऐसे देखोगे तो, ठीक है। तो ये अगर ये बोल रहा है क्वेश्चन कि बीस परसेंट तुम्हारा रेक्टेंगुलर का जो एरिया बढ़ा है, और ये बोल रहा है कि फिर अगर जैसे दूसरा एस्पेक्ट देखे कि भाई फिर उसके नेक्स्ट में साइड का बोल देंगे या फिर कुछ भी बोल देंगे कि वो भी बीस परसेंट घटी है बढ़ी है, जो भी अगर घटी है तो ये फोर हो जाएगा, अगर बढ़ी है तो ये सिक्स हो जाएगा। फिर उसके टोटल इंपैक्ट क्या पड़ेगा, तो ये इंटू पच्चीस हो गए, ये इंटू अगर आपका छत्तीस होगा या तुम्हारा आ, ये सिक्स इंटू फोर चौबीस होगा, तो उसके हिसाब से आपका आंसर आ जाएगा। ये हम लोग डिस्कस करेंगे कि ये पर्टिकुलर चीज़ अप्लाई कैसे होगी और बहुत ईजिली आपका वो पर्टिकुलर क्वेश्चन निकल जाएगा। फिर आपको क्या करना है कि हर क्वेश्चन में एक इमेजनरी वैल्यू लेनी है, जैसे जैसे वो पूछ रहा है, जिस हिसाब से पूछ रहा है उसमें पुटअप करके आपको देखना है, तो उससे भी क्वेश्चन निकल जाएंगे। और third is the best way कि ऑप्शन को जनरली क्या होगा कि एक या दो ऑप्शन से करने के बाद आपको लगभग आइडिया मिल जाएगा ब्रॉडली कि इसमें कौन सी चीज़ अप्लाई करेगी, क्योंकि option is the best way to go through it. और बीस क्वेश्चन ऐसे हैं जो आप बिल्कुल इसी पर्टिकुलर LOGIC के बेसिस पे कर सकते हो, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। प्लीज़ इस चीज़ों को जब भी आप विजन या किसी के भी CSAT पेपर लगा रहे हो तो उनको यूज़ करना है, गेटिंग that. तो सबसे पहले ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन को आप पढ़ो एक बारी। ये बोल रहा है कि frog tries to come out of the, मतलब वो एक हाँ, वेल में है और वो है फोर पॉइंट फाइव मीटर, मतलब चार सौ पचास सेंटीमीटर तुम्हारा ये हो गया। अब वो क्या बोल रहा है, यहाँ पे एक ही LOGIC है, जैसे एवरी टाइम जब वो जंप करता है तीस मीटर की, तीस सेंटीमीटर की सॉरी, तो वो पंद्रह सेंटीमीटर वापस आ जाता है। जैसे ये तीस सेंटीमीटर करेगा तो पंद्रह वापस आएगा, मतलब जो उसका नेट इंपैक्ट होगा वो कितना होगा, एक जंप में वो पंद्रह सेंटीमीटर ही जाएगा, गेटिंग that. तो अब आप क्या करो कि एक चीज़ क्या करोगे, जब भी ये लास्ट मोमेंट पे होगा ना, जैसे इसने चार सौ बीस सी एम कर लिए मान लो, तो वो जब जंप करेगा ना तो वो साढ़े चार सौ पहुँच जाएगा। गेटिंग that वो वापस पंद्रह मीटर नहीं जाएगा, पंद्रह सेंटीमीटर नहीं जाएगा। आपको यही पॉइंट करना है, यही आपका एप्टीट्यूड चेक कर रहा है कि जब लास्ट में वो 420 सेंटीमीटर तक आ गया है, फिर अगर उसको जंप करनी है तो वापस नहीं आएगा, वो सीधा ही बाहर आ जाएगा। गेटिंग that अब आप किसको देखो, जैसे यहाँ पे देखना, आप जैसे पंद्रह मीटर कुमुलेटिव चल रहा है तो सबसे लीस्ट ऑप्शन क्या है, अट्ठाईस इंटू अट्ठाईस करो, ये आता है अराउंड चार सौ बीस, ठीक है, क्योंकि अब आपको मल्टीप्लाई करने में सबसे ईजीएस्ट क्या है, जैसे अट्ठाईस है, आपको पंद्रह से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, तो पहले दस से करो, दस से कितना होता है दो सौ अस्सी, फिर आप पाँच से करो, पाँच से कितना होता है इसका आधा वन फोर्टी, फिर आप सीधा कैलकुलेट कर दो चौदह इंटू तीन फोर जीरो टू, मतलब ये अट्ठाईस जंप में four eighty, four twenty centimetre चला गया। अब जब ट्वेंटी नाइन्थ जंप करेगा ना तो वो सीधा बाहर आ जाएगा। यही कंसेप्ट है, यही इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का LOGIC है, और यही सेम क्वेश्चन इन्होंने दो हज़ार बीस में मंकी का पूछा था एक क्वेश्चन, इससे पहले भी ये क्वेश्चन पर्टिकुलर पूछ रहे हैं, तो इस पैटर्न पे क्वेश्चन आ रहे हैं और just they want to know कि तुम लास्ट में जब 420 सेंटीमीटर पे हो तब अगर तुम जंप लोगे तो तुम सीधा बाहर आओगे रादर देन वापस 15 सेंटीमीटर जाओगे। तो ये क्वेश्चन ईजी है, इसको ऐसे करना है, ठीक है। और ये क्वेश्चन तीन चार बार इस टाइप के पैटर्न के क्वेश्चन पूछे हुए हैं, तो ये क्वेश्चन ऐसे हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे तुम्हें रेशियो प्रोपोर्शन वाला माइंड लगाना है। ये बोल रहा है कि vessel full of water weight forty K G है, मतलब एक वेसल है या कोई बॉक्स है कुछ भी है, वो फोर्टी के जी का totally. If it is one third filled, मतलब आप मान लो कि वन थर्ड उसका फील्ड है, ठीक है, its weight becomes ten K G, मतलब वन थर्ड वो फील्ड है, ठीक है, और फिर इसका वेट है आ, वो हो जाता है twenty K G. What is the weight of empty vessel, मतलब एक वेसल है उसमें कुछ मतलब वाटर होगा उसके अंदर, ठीक है, ये वाटर है, और ये बोल रहा है कि जब वो वन थर्ड फील्ड होती है तब इसका वेट होता है ट्वेंटी, ठीक है, और एक आपको वेट दिखा रहा है फोर्टी। अब जब वन थर्ड, मतलब आप ऑप्शन के हिसाब पे जा सकते हो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में। अब ऑप्शन देखना एक बार आप ऑप्शन से हम लोग फटाफट से देख लेते हैं कि क्या हो सकता है। मान लो कि इसने बोला है कि what is the weight of empty vessel, मान लो आपने एम्प्टी वेसल टेन रखा तो इसका पर्टिकुलर वाटर की क्वांटिटी कितनी हो जाएगी दस, और वन थर्ड बोला है मतलब वन थर्ड टेन है तो ये भी टेन ये भी टेन, गेटिंग दैट, तो ये फोर्टी अपना आ गया। तो ये पर्टिकुलर क्वेश्चन आपका ऑप्शन से भी हो सकता है कि उसने बोला है कि जब भाई तुम्हारा वन थर्ड फील्ड होता है ना तो उसका वेट होता है बीस, ठीक है, तो इसमें वन थर्ड में तुम्हारा वेसल का भी वेट इंक्लूडेड है प्लस वाटर का भी इंक्लूडेड है, गेटिंग दैट. तो ये वन थर्ड है, मतलब इस पर्टिकुलर क्वांटिटी में आपको वन थर्ड निकालना है तो टेन, तो ये तीनों टेन हो जाएगा क्योंकि टू थर्ड बाकी रह रहा है ना, और फोर्टी में इन्होंने वेट बोल रखा है, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को आप ऑप्शन के थ्रू कर सकते हो और ईजी ऑप्शन पिकअप करो, जैसे आपने ये ऑप्शन पिकअप किया बीस, तो बीस होगा तो वेसल का वेट ही नहीं आएगा ना, तो बीस और पच्चीस तो होगा ही नहीं। आप जनरली LOGIC के बेसिस पे सोचो कि जब इन्होंने बोला है कि जब वन थर्ड फील्ड होगी तब उसमें वाटर और दोनों कंटेंट है, वाटर प्लस तुम्हारा जो वेसल है उसका खुद का वेट। तो ये ऑप्शन तो दोनों नहीं होंगे ना लॉजिकली, गेटिंग दैट। तो दो ऑप्शन को सीधा रिमूव कर सकते हो। अब जब तुम ये ऑप्शन एक्सप्लोर करोगे पंद्रह, तो उसका बच जाएगा पाँच, और पाँच अगर वन थर्ड है तो टू थर्ड क्या होगा, पाँच और पाँच प्लस दस, तो ये तो कम ही हुए ना, पंद्रह बीस, बीस और तीस ही हो गए, चालीस नहीं हुए, गेटिंग दैट। तो अगर आप इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को अगर थोड़ा ब्रॉडली दिमाग लगा के सोचते तो आपको सी एंड डी सीधा हट जाता और बचता A and B. A and B में अगर तुम दोनों ऑप्शन को एक्सप्लोर करते फटाफट तब भी आपका क्वेश्चन ईजिली निकल जाता। लेकिन आप यहाँ पे ये चीज़ ध्यान देनी है कि इन्होंने बोला वन थर्ड, तो आप फोर्टी के हिसाब से अगर वन थर्ड के तीन क्वांटिटी करते और एक दस के हिसाब से करते तब भी क्वेश्चन निकल जाता। बट जस्ट ये क्वेश्चन पर्टिकुलरली ऑप्शन से हो जाता, ऑप्शन को भी आपको एक्सप्लोर करना है, ठीक है। यहाँ देखो a digit n is greater than three, मतलब मान लो कि एन का बोला है is divisible by three but not divisible by six, मतलब एक डिजिट है कोई भी एन जो है, यहाँ पे बोल रखा है कि which of the following is divisible by four. अब यहाँ पे क्या बोल रहा है कि एक डिजिट है जो अपना एन से बड़ा है, मान लो कि पाँच है, लेकिन यहाँ पे बोला है कि डिविजिबल बाई थ्री है, तो आपको लेके चलना है कि वो डिविजिबल बाई थ्री हो, मतलब नौ ले लिया क्योंकि नौ ही एक टर्म होगी, गेटिंग दैट। आपको एक समझ में आया यहाँ पे क्या बोल रहा है कि जो पर्टिकुलर चीज़ है, एक डिजिट है जो थ्री से बड़ा है मान लो, ठीक है, प्लस वो डिविजिबल है थ्री का and not divisible by six, तो एक वैल्यू लो आपकी, एक नहीं होगी, दो नहीं होगी, थ्री से बड़ा है थ्री नहीं होगा, ठीक है, फोर फाइव ये थ्री से वो नहीं है, मल्टीप्लाई नहीं है, सिक्स है, तो इन्होंने बोला नॉट डिविजिबल बाई सिक्स, तो सिक्स हट गया, सेवन एट नाइन आ गया, गेटिंग दैट। अब नाइन को देखो, अब इन्होंने बोला which of the following is divisible by four, अब यहाँ पे एन आपको पता है नाइन है, तो टू एन कितना हो गया अठारह। यहाँ पे क्या कॉन्सेप्ट फॉलो करना है, जो हमने तीसरा टेक्निक डिस्कस करी थी इमेजनरी वैल्यू वाली, आप वैल्यू उसके हिसाब से लो, जो पूछा है उसके हिसाब से वैल्यू लो। नौ आ गया, अब यहाँ पे पुट करो टू एन, तो अठारह आ गया, अठारह चार से डिवाइड नहीं, यहाँ थ्री एन करो, थ्री एन नौ थ्री सत्ताईस, सो सत्ताईस के हिसाब से भी तुम्हारा ये पर्टिकुलर ये चीज़ दोनों हट गई। अब टू एन प्लस फोर करो, nine into two plus four, ये हो गया अठारह और बाईस, यहाँ पे भी वो नहीं होगा। अब तुम करो three n plus four, three n कितना होता है तुम्हारा सत्ताईस प्लस एक अट्ठाईस, अट्ठाईस में भाग एग्जैक्टली चार का जा रहा है, गेटिंग दैट, ये अट्ठाईस हो गया और सात सात चला गया। तो आपको इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में क्या करना था कि जस्ट जो पूछा है एन से बड़ा डिजिट हो, आपको कुछ नहीं करना है। अगर आप नॉन साइंस के बैकग्राउंड हो, नॉन जो आर्ट्स जो मैथ्स के बैकग्राउंड के बंदे हो, जस्ट आपको जो बोला है उसको फॉलो करना है। यहाँ पे जस्ट टर्म्स दिए, गिवन क्या दिया कि एन से बड़ा डिजिट है प्लस वो डिविजिबल बाई थ्री है और डिविजिबल बाई सिक्स नहीं है, तो सीधा एन से बड़ा होगा क्या होगा, सिक्स या नौ ही होगा, ठीक है जनरली। और तुम अगर ब्रॉड टर्म में लोगे तब भी ये क्वेश्चन निकल जाएगा, बट अगर सीधा नाइन को एक्सप्लोर करोगे तब भी ये ऑप्शन तीन हट जाएंगे। गॉट दैट. अब देखो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको एक बहुत अच्छा कंसेप्ट मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ, इसको प्लीज़ इसको अच्छे से देखो। देखो एज ए रिजल्ट ऑफ पच्चीस percent hike in the price of a rice, अब ये बोल रहा है पच्चीस परसेंट मतलब रेशियो कितने में ब्रेक हुआ है, चार में, मतलब सौ का पच्चीस परसेंट कितना पार्ट होता है। जैसे देखो आपको मैं बेसिक एक चीज़ समझाता हूँ, अगर आपने रेशियो देखा होता तो पच्चीस पच्चीस मतलब वो एक एक यूनिट में डिवाइड हुआ है। जैसे अगर पच्चीस पच्चीस मतलब फोर यूनिट में डिवाइड हुआ है, टेन का हंड्रेड का फोर यूनिट। तो आप इसको कैसे लिख सकते हो कि पच्चीस परसेंट इंक्रीज हुआ है, मतलब प्राइस में इंक्रीज होता, तो ये पच्चीस परसेंट इंक्रीज हो गया प्राइस में, मतलब पहले फोर थी, मतलब पहले सौ थी, अब एक सौ पच्चीस हो गई। गेटिंग दैट अगर तुम इसको ऐसे लिखोगे सौ से एक सौ पच्चीस हुई, फिर भी इसका मतलब चार बट्टा ये चार से पाँच हुई है। गेटिंग दैट इसको आप लीस्ट रेशियो में रखो, जो सबसे सही रेशियो है। जैसे बीस होता ना तो ये पाँच का छः हो जाता। गेटिंग दैट मतलब आपको रेशियो में एक तरीके से डिवाइड किया, मतलब कितना बढ़ा है, एक यूनिट बढ़ा है। अब आप देखो, a person is able to purchase six K G less rice, मतलब कम कर रहा है बारह सौ में। मतलब क्या हो रहा है, जब प्राइस चार से पाँच हो रही है ना, मतलब आपको परसेंट देखना ही नहीं है, जितना परसेंट दिया उसके हिसाब से, मतलब ये एक बोल रहा है, ठीक है, उसमें कितना हो रहा है, छः यूनिट कम खरीद पा रहा है। ये बोल रहा है ना कि able to six K G of less rice, मतलब वो बंदा बारह सौ रुपये में जब प्राइस इतना हाइक होता है तो छः के जी कम राइस खरीद पा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे गैप कितना है, जब इतनी प्राइस बढ़ रही है तो एक यूनिट का गैप आ रहा है, यहाँ पे बोला छः के जी तो एक बराबर छः आ रहा है। अब इनको मल्टीप्लाई कर लो इनसे, छः सौ चौबीस और छः पंजा तीस। अब देखो जैसे ही प्राइस सिक्स बढ़ी है, मतलब पच्चीस परसेंट हाइक हुआ है यहाँ पे, देखो तुम्हें पच्चीस परसेंट लग जाएगा, क्योंकि चौबीस का पच्चीस परसेंट कितना होता है, छः, तो छः से तीस हो गया। तुम्हें क्वेश्चन समझ आया ना कि तुम्हें रेशियो में ब्रेकअप करना है। अब तुम्हें एक्जैक्टली इतना आ गया कि भाई ये छः जो पच्चीस परसेंट प्राइस बढ़ गई, उससे क्या हो रहा है कि छः के जी कम राइस खरीद पा रहा है, कम राइस खरीद पा रहा है। पहले तीस किलो खरीद पा रहा था, अब कितना चौबीस किलो खरीद पा रहा है। गेटिंग दैट अब देखो आप what was the original price of the rice. अब एक चीज़ देखो, अब ये तो क्वांटिटी हो गई आपकी कि जैसे प्राइस बढ़ी है तो उसका एक क्वांटिटी में छः किलो तो रखा था, तो ये तो आपकी आगे क्वांटिटी कि पहले बंदा तीस क्वांटिटी खरीद पा रहा था, अभी चौबीस ही खरीद पा रहा है। गेटिंग दैट ये आपकी आ गई प्राइस। अब देखो आप, अब क्या करना है, आपको ये रेशियो पता चल गया तो आप सीधा इसमें भाग दो बारह सौ में। बारह सौ में पहले प्राइस कितनी थी, क्योंकि इन्होंने बोला है कि प्राइस छः के जी पच्चीस परसेंट हाइक हुई है, मतलब पहले ये थी, सॉरी पहले ट्वेंटी फोर थी, अब ये हुई है तीस। तो आप क्या करो, बारह सौ में ट्वेंटी फोर का भाग दो, बारह सौ में ट्वेंटी फोर और फिर इसमें बारह सौ में तीस का दो, तो एक आ जाएगा चालीस, एक आ जाएगा पचास। चालीस क्या आएगा भाई, पहले चालीस रुपये था और पच्चीस परसेंट, ये आप इसमें डिवाइड करके देखोगे तो आपको जो प्राइस का रेशियो आएगा वो फोर्टी टू फिफ्टी आएगा, कि पहले फोर्टी थी अब फिफ्टी हो गई है तो दस परसेंट ही बढ़ रही है, क्योंकि फोर्टी का पच्चीस परसेंट कितना होता है दस, और दस बढ़ गई पचास, तो वो बंदा पहले कितने तीस के जी खरीद पा रहा था, अब खरीद पा रहा है फोर्टी। गेटिंग दैट जो हमने इसमें पर्टिकुलर क्वेश्चन में क्या करना है कि आपको रेशियो के हिसाब से चलना है, पच्चीस परसेंट बोल रहे हैं तो चार का पाँच हो जाएगा, एक यूनिट इनका गैप आ रहा है कि भाई एक यूनिट फ़र्क एक बड़ा है और एक यूनिट इन्होंने दे रखी है सिक्स के जी, तो वन बराबर सिक्स के जी आ रहा है, तो फिर इन पे पुट करो कि पहले वो चौबीस तीस है तो तुम्हारा क्वांटिटी का ये आ जाएगा कि पहले चौबीस परसेंट तीस किलो खरीद पा रहा था, अब किलो खरीद पा रहा है चौबीस किलो, ठीक है। ये तो आगे क्वांटिटी, फिर इनको रेशियो में अपना उसमें बदल दो, प्राइस में बदल दो, तो प्राइस में बदलोगे तो बारह सौ दे रखा है, बारह सौ के हिसाब से देखोगे तो एक फोर्टी आ जाएगा और एक फिफ्टी आ जाएगा तुम्हारा। गेटिंग दैट तो this is how you need to approach this particular question. बहुत ईजी क्वेश्चन है, आपको रेशियो और प्रोपोर्शन में तोड़ के इनको देखना है। आगे क्वेश्चन और आया तो मैं डिस्कस करूंगा, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे बोल रहा है कि ए सम ऑफ पच्चीस सौ is distributed among X Y Z in the ratio of this ratio. अब जब भी ऐसा क्वेश्चन आए ना कि one by two, one by three and one by four, five by six, इनका क्या करना है, इनका एलसीएम लेना है।
और उसको इसमें इंटू कर देना है। इनका एलसीएम क्या है? तुम छः ले लो तो छः से डिवाइड करो, छः बटा दो छः बटा तीन और छः बटा छः। तो इनका रेशियो आ गया तीन, दो और एक। ये रेशियो में डिवाइड हुआ मतलब छः रेशियो टोटल। तीन, दो, एक, ये रेशियो डिवाइड हो गया। थ्री, टू, वन, सीधा ही कर सकते हो मैनुअली मतलब मैनुअली आपको नीड ही नहीं होगी। अब बोल रहा है पच्चीस सौ में हुआ है, ठीक है? तब आप एक चीज़ देखो कि हाँ ये सॉरी इसमें थ्री बाई फोर था मतलब one by two, three by four and five by six, ये था रेशियो। तो इनका देखो, इनका क्या आएगा, इनका अराउंड आठ नहीं आएगा, बारह आ जाएगा। हाँ तो बारह से कर दो, बारह अपॉन दो, पहले मैंने रेशियो यहाँ पे गलत ले लिया था, एंड तुम्हारा थ्री अपॉन ये तुम्हारा फोर, बारह अपॉन फोर एंड then पाँच अपॉन ये पाँच हो जाएगा। तो ये हो गया आ, एक सेकेंड जस्ट वेट, वन बट्टा दो, तीन बट्टा चार एंड पाँच बट्टा छः, ठीक है। यहाँ से बारह से मल्टीप्लाई करो तो ये बारह बट्टा दो आ जाएगा, ये छत्तीस बट्टा चार आ जाएगा एंड then ये आ जाएगा आपका साठ बटा छः। अब करो, ये रेशियो हो गया छः, ये रेशियो हो गया तुम्हारा नौ और ये रेशियो हो गया तुम्हारा दस। तो छः नौ पंद्रह, पंद्रह दस पच्चीस, एग्जैक्टली डिवाइड हो रहा पच्चीस सौ में। बस इतना गेम करना आपको, पहले रेशियो को ब्रेकअप करना है। ये जनरली जो इनमें दे रखी है, फ्रैक्शन में दे रखी है वैल्यू, उसको पहले रेशियो में कन्वर्ट करनी है। रेशियो में कन्वर्ट कर दिया आपने दस, नौ और छः। अब देखो इन्होंने क्या पूछा है कि what is the difference between the maximum share and the minimum share. Maximum share है दस, मिनिमम शेयर है छः, मतलब ये पच्चीस सौ है और ये पच्चीस रेशियो, मतलब एक शेयर सौ के हिसाब से करना है तो ये छः सौ, ये नौ सौ और ये हज़ार अपना, ठीक है। इनका गैप चार सौ है मैक्सिमम और मिनिमम का। तो this is how you need to solve a question. बहुत बेसिक अप्रोच है और बहुत इसको एक दो बारी और देख लेना वीडियो को, ताकि ये सब चीज़ें आपके ट्वेंटी क्वेश्चन ईजिली दे देगी, बहुत बेसिक LOGIC से, ठीक है। ये सेम क्वेश्चन है, uh, ये देखो, ये आई थिंक इजी क्वेश्चन है, इसको आप एक बारी मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा कि रिकरिंग डेस, ये जो रिप्रेजेंटेशन है ये किसके इक्वल है। पहले आप तेरह में भाग दे दो ग्यारह का, ठीक है, फिर आप मल्टीप्लाई करो, ग्यारह का एक बार गया दो बच गया, ठीक है, दो में फिर जीरो लग गया तो यहाँ पे देखो एक बार गया एंड दो बच गया, दो में जीरो फिर से एक बार जाएगा तो नौ बज जाएगा, नौ में नब्बे आठ बार जाएगा, तो तुम्हारा ये पर्टिकुलर चीज़ नहीं आ रही है। तो ऐसे करके आप ऑप्शन के थ्रू एक्सप्लोर करके आप देख लो, चौदह बटा ग्यारह कर लो तो एक बार गया तीन आ गया तीस, तो सात बार गया तो नहीं होगा अपना, ठीक है। तो दिस इज़ हाउ आपको एक एक टर्म को लेके लेके लगभग करना पड़ेगा तो आपका क्वेश्चन हो जाएगा, मतलब इसको ऑप्शन के थ्रू एक्सप्लोर करना है, ठीक है। फिर देखो ये सबसे अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को जैसे हमने ऊपर वो रेशियो प्रोपोर्शन से करा था वैसे ही करेंगे। क्या करना, यहाँ पे बोला है कि successive discount of ten and twenty percent. तो सबसे पहले टेन दिया, टेन दिया मतलब दस का नौ रेशियो, हमने डिस्कस करा था कि सौ अगर टेन के हिसाब से टूट रहा है तो मतलब एक रेशियो, जो एक रेशियो की वैल्यू है वो दस परसेंट है। गेटिंग that. <clears throat> जैसे तुम अगर इसको ऐसे लिखोगे सौ से नब्बे हो गया तब भी सेम बात है, इसको तोड़ोगे तब भी दस बटा नौ, दस से नौ हो जाएगा। तो आपको हमेशा रेशियो में फटाफट से करना है कि अगर टेन के हिसाब से पूछ रहा है तो रेशियो एक में टूटा है मतलब दस में टूटा है जो सौ परसेंट है, बीस के हिसाब से कर रहा है तो वो पाँच में टूटा है, पच्चीस के हिसाब से कर रहा है तो वो फोर में टूटा है, ठीक है। तो दस से नौ हो गया डिस्काउंट। फिर बोल रहा है कि बीस परसेंट और डिस्काउंट दिया है, बीस परसेंट मतलब पाँच से चार, <clears throat> क्योंकि अब रेशियो पाँच में टूट रहा है। Then pay a service tax of ten percent मतलब उसने सर्विस टैक्स टेन कराए तो सर्विस टैक्स ऐड हो जाएगा, क्योंकि तुम टैक्स पे कर रहे हो। अब देखो तुम, इनको इंटू करो पचास पचास और पाँच सौ। अब इनको करो फोर्टी फोर इंटू नाइन अब देखना कितना पड़ रहा है फोर छत्तीस, तीन छत्तीस और तीन उनचालीस। ये पड़ रहा है अराउंड इतना, ठीक है? ये हो गया। अब यहाँ पे देखो, पहला हो गया ये, दूसरा देखो सक्सेसिव डिस्काउंट ऑफ़ ट्वेंटी तो ट्वेंटी मतलब तुम्हारा पाँच से चार, ये रेशियो ब्रेकअप कर लिया हमने जल्दी जल्दी कि पहले मतलब अगर तुम सौ के हिसाब से करोगे तो सौ और अस्सी उनका भी सेम आएगा। फिर बोल रहा है कि हाँ टेन तो टेन मतलब नौ, फिर बोल रहा है कि सर्विस टैक्स ये तो सेम बात कर रहे हैं सर्विस टैक्स नौ मतलब ये रेशियो सेम है, ये भी देखो <clears throat> सर्विस टैक्स सॉरी एक ऐड हो जाएगा। तो ये रेशियो और ये रेशियो सिमिलर आएगा। गेटिंग that ना कि कैसे सिमिलर आएगा, ठीक है? तो ये हो गया, अब यहाँ पे देखो pay service tax of ten percent first तो क्या होगा, दस रेशियो ग्यारह, एक दस परसेंट का एक यूनिट बढ़ जाएगा टेन परसेंट। फिर बोल रहा है कि देन सक्सेसिव डिस्काउंट ऑफ़ बीस परसेंट एंड ये भी बोल रहा है कि बीस परसेंट, फिर तुम्हारा दस परसेंट। ये जो तीनों चीज़ें हैं वो सेम बात कर रहा है, अगर आपको यहीं से करना हो। जैसे पहले क्या हो रहा है, यहाँ पे उन्होंने सर्विस टैक्स पे करा है, फिर यहाँ पे करा है, फिर यहाँ पे करा है, फिर उन्होंने दस परसेंट यहाँ पे डिस्काउंट दिया है, दस परसेंट यहाँ पे डिस्काउंट दिया, दस परसेंट यहाँ पे डिस्काउंट दिया। बस डिस्काउंट और सर्विस टैक्स में UPSC ने प्ले किया है तो जो कस्टमर है all the option are equally good for the customer. आपको ऐसे करना है, रेशियो में ब्रेकअप करना है, तब जाके ये क्वेश्चन बहुत ईजी हो जाएगा और जल्दी हो जाएगा। मतलब ज़्यादा कुछ पसंद नहीं करनी है। दस परसेंट के हिसाब से बोला है तो रेशियो दस में टूटेगा, मतलब दस का ग्यारह हो जाएगा या दस का नौ हो जाएगा। दस का ग्यारह मतलब टेन परसेंट टैक्स दिया है, ठीक है। अगर रेशियो बीस में टूट रहा है तो पाँच का चार हो जाएगा या पाँच का छः हो जाएगा, ठीक है। अगर रेशियो टूट रहा है पच्चीस में तो चार का तीन हो जाएगा या चार का पाँच हो जाएगा। ये होपफुली आपको समझ आ गया होगा, आपने बेसिक कंसेप्ट किए होंगे रेशियो और प्रोपोर्शन के, तो आप इजीली इस पर्टिकुलर पैटर्न को पकड़ पा रहे हो। तो इस टाइप के पैटर्न को यूज़ करना है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ईजिली क्वेश्चन है और अच्छे से इसको जल्दी से जल्दी सॉल्व करना। देखना, a person bought a car and sold it for ये तीन लाख में सोल्ड, मतलब एक बंदे ने कार ली है और तीन लाख में सोल्ड सेल वो कर दिए, सेल कर दिए। यहाँ पे देखो, if he incurred a loss of बीस परसेंट, मतलब ये क्या बोल रहा है कि इस पर्टिकुलर बंदे ने तीन लाख में बेच के ये जो पर्टिकुलर दिए इसमें बीस परसेंट लॉस किया है, तो ये जो पर्टिकुलर वैल्यू है ना वो एटी परसेंट के बराबर है। आपको समझ आया? तो एटी परसेंट किस रेशियो में टूट रहा है? बीस परसेंट टूट रहा है पाँच में, तो एटी परसेंट का कितना रेशियो आया? फोर में। समझ पा रहे हो ना आप कि जब रेशियो बीस परसेंट में टूटता है तो उसकी वैल्यू पाँच होती है। तो ये पर्टिकुलर जो तीन लाख है उसमें आप सीधा ही फोर का भाग देख सकते हो कि रेशियो टूटा है, ये बोल रहा है अस्सी परसेंट, ये जो वैल्यू है ना तीन लाख वो अस्सी परसेंट ही मिला है, तो इसमें फोर का भाग दो आप, कितना आएगा तीस में सात, और फिर आपका बच गया दो तो पाँच, एंड देन ये बच गया अराउंड पचहत्तर हज़ार का। तो ये जो अब देखना, अब आपको आई थिंक समझ आया होगा, ये ऐसे है जैसे बोल रहा है कि जैसे पाँच था और अब उसने एक में ये कर दिया, मतलब ये जो वैल्यू है ना ये बोल रहा है कि ये जो पर्टिकुलर वैल्यू है फोर यूनिट्स की ये अभी पाँच है, ये है तीन लाख, और निकालनी है आपको पाँच की वैल्यू, तो पाँच की हो गई तीन पचहत्तर।
होपफुली आई थिंक ये आपको रेशियो और प्रोपोर्शन वाला समझ आया होगा। नहीं भी समझ आया तो आपको इतना ध्यान रखना है, रेशियो जब दस परसेंट में टूटता है तो वो एक यूनिट में टूटेगा, मतलब दस यूनिट में टूटेगा, सॉरी। अगर वो पच्चीस परसेंट के हिसाब से टूटता है तो फोर में टूटता है, और बीस परसेंट के हिसाब से टूटता है तो जनरली पाँच में टूटता है। और जनरली UPSC दस परसेंट, बीस परसेंट और पच्चीस परसेंट में पूछती है। तो आपको उसकी एग्जैक्ट वैल्यू आ गई तीन पचहत्तर। अब देखो, then how much did he spend to buy the car, spend कितने किया था, तीन पचहत्तर। कितना सिंपल क्वेश्चन है। आप मतलब इस क्वेश्चन को without looking at this question, मतलब ये मैनुअली मैं इतना कर रहा हूँ आपको एक पर्टिकुलर पैटर्न समझाने के लिए कि इन्होंने बीस परसेंट दिया है, लॉस है, तो फाइव का कितना लॉस होगा, चार, मतलब बीस परसेंट लॉस हुआ है। तुम भले ही ऐसे मान लो सौ बीस मान लो, तब भी इनको करोगे तो वैल्यू यही आएगी, मतलब एक यूनिट का लॉस हुआ है, ठीक है। और ये, ये बोल रहा है कि ये जो पर्टिकुलर वैल्यू है ना तीन लाख, वो फोर यूनिट की एग्जैक्ट है, क्योंकि उसने सो, सोल्ड कर दिया उस पर्टिकुलर चीज़ को। तो इसमें चार का भाग दो तो पचहत्तर हज़ार आएगा, मतलब टोटल वैल्यू कितनी थी उसकी, तीन पचहत्तर। I hope you are understanding this particular topic. ये जो पैटर्न है उसको, जो रेशियो प्रोपोर्शन वाला, हर क्वेश्चन को ऐसे ही तोड़ना है, ठीक है। यहाँ पे देखो let X Y Z be a three digit number, ये देखो यहाँ ये इमेजिनरी वैल्यू वाला कंसेप्ट यूज होगा। इसने बोला है कि तुम्हारी जो एक्स वाई जेड है वो एक थ्री डिजिट नंबर है, where X Y Z is not a multiple of three. मतलब मान लो कि वो जो एक्स वाई जेड है वो थ्री का मल्टीपल नहीं है। For example four two and one, ये कितना हो जाएगा छः और सात, ये नहीं है थ्री, तीन का मल्टीप्लाई, ठीक है। अब देखो फोर टू वन आपने एक ले लिया, इमेजिनरी वैल्यू ली है, जस्ट इमेजिनरी वैल्यू एक और ले लेते हैं, ठीक है। एट वन वन ये भी नहीं होगा। अब आप देखो आपने दो वैल्यू ले ली है जो डिविजिबल नहीं हो, ठीक है, थ्री डिजिट नंबर है, where X Y Z is not a divisible of three, X Y Z three का डिविजिबल नहीं है क्योंकि इसमें भी नहीं है, ये दस हो रहे हैं और ये हो रहे हैं आई थिंक छः और सात, तो ये डिविजिबल नहीं है, थ्री का डिविजिबल आई होप आपको पता होगा। Then X Y Z Y, अब देखो ये क्या बोल रहा है, ये तुमने एक्स वाई जेड लिया मान लो, अब इमेजिनरी वैल्यू के बेसिस पे ही चलना है, इसमें कोई दिमाग नहीं लगाना, कोई साइंस नहीं लगानी है। इस पर्टिकुलर एट वन वन को अपन आ, आगे एक्सप्लोर करेंगे, एक बार इसको देख लेते हैं। ये एक्स वाई जेड है, अब बोल रहा है X Y Z four two one, फिर बोल रहा है वाई जेड एक्स, तो ये वाई टू, ये जेड वन और ये एक्स, ठीक है। फिर बोल रहा है जेड एक्स वाई, जेड कितना है तुम्हारा वन, तुम्हारा एक्स फोर एंड तुम्हारा टू, ये हो गया, इतना बोल दिया है। अब इसका क्या होगा कि नॉट डिविजिबल बाई, अब देखो इनको कैलकुलेट करो कितना होगा, ये हो गया तुम्हारा पाँच और दो सात, ये सात, ये सात, ठीक है, सात सौ सतहत्तर आ गए। अब देखो तीन से होगा नहीं होगा, सात चौदह इक्कीस होगा, नौ से होगा नहीं होगा, आप एक बार चेक कर लो कि नौ से होगा नहीं होगा। नौ से क्या होगा कि आ, इसमें दे दो, सतहत्तर में है तो तिरसठ और तुम्हारा नौ सेवन टू चला जाएगा, पाँच पाँच और पीछे बचे सात, सत्तावन, तो आई थिंक ये नौ से डिवाइड नहीं होगा। सैंतीस से देखना है, एक बार आप चेक करो, ये पर्टिकुलर टर्म सैंतीस से डिवाइड होगी और एक्स वाई जेड से तो वैसे ही डिवाइड होगी क्योंकि इसी का वो पार्ट है। गेटिंग दैट. तो अब एक जो चीज़ आपने एक्सप्लोर कर ली कि इसका आंसर आ गया नाइन, नाइन से डिवाइड नहीं। एक बार और इसको एट वन वन को देखते हैं, एट वन वन को देख लिया एक्स वाई जेड, ये तीन हो गया। अब इसको उल्टा करो, वाई जेड एक्स मतलब eight one one plus Y, तुम्हारा वाई हो गया एक, वाई के बाद हो गया जेड, जेड हो गया तुम्हारा एक एंड आठ, ये हो गया। फिर Z X Y, Z X Z कितना है तुम्हारा एक, एक्स हो गया, ये हो गया। अब नौ, नौ एक दस, जीरो, यहाँ पे नौ, नौ एक, ये हो गया दस, दस और एक ग्यारह, एक, और ये दस और एक ग्यारह, ग्यारह सौ दस है। अब इसमें सैंतीस का भाग दो, सैंतीस का भाग तीन बार जाएगा, सात त्रि इक्कीस, एक सौ ग्यारह हो रहा है, ठीक है। तो ये जा रहा है। अब इसमें देखो वन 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 तीन जा रहा है। अब आप इसमें देखो नौ का नहीं जाएगा, नौ का अगर तुम दोगे तो नौ एक नौ, फिर पीछे दो बच गए इक्कीस, नौ में तीन बच गए, तीन में नौ का नहीं भाग जाएगा, सत्ताईस जाएगा, तीन बच जाएगा। गेटिंग दैट, हमने दो वैल्यू ली है, दोनों में ये प्रूव हो रहा है कि ये जो पर्टिकुलर टर्म है वो नौ से डिविजिबल बाई नहीं होगी नौ की। गेटिंग दैट, तो this is how you need to do this particular question. आपको नहीं डरना है कि एक्स वाई जेड नहीं पता है, आपको इमेजनरी वैल्यू लेनी है। ये जो पर्टिकुलर इमेजनरी वैल्यू वाला कंसेप्ट है ना, ये बहुत अमेजिंग है। मतलब अगर आपको समझ आ गया ना, आप मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो इमेजनरी वैल्यू से। तो ये इमेजनरी वैल्यू से हो गया, ये तुम्हारा रेशियो प्रोपोर्शन से हो गया। अब ये क्वेश्चन देखना, <clears throat> ये क्वेश्चन ईजी है। इन्होंने बोला एक्स सेड टू वाई। ये जब भी ऐसे क्वेश्चन आए तो आप ट्राई करो कि ऑप्शन के थ्रू ही जाओ, मतलब ऑप्शन के बेसिस पे आप अच्छे से कर सकते हो, ठीक है। At the times of your birth, मतलब जब उस पर्टिकुलर वाई का जब बॉर्न हुआ था Y, I was twice as old as you are at present, मतलब तुम्हारी जितनी प्रेजेंट एज है ना, अब देखो if X present age is, यहाँ पे देखो if the present age of X is forty two years, ये एक्स का गिवन है, ठीक है, then consider the following statement. ये बोल रहा है एक्स को, आ, मतलब एक्स वाई को बोल रहा है कि at a time of your birth I was twice as old as you are at present, मतलब आप प्रेजेंट एक्स की कितनी है, फोर्टी टू है, ठीक है, वाई को हम लोग पता नहीं एग्जैक्टली। यहाँ पे बोलो eight years ago the age of X was five times the age of Y. अब यहाँ पे आओ, एट ईयर्स अगो मतलब कितना होगा, ये एक्स की प्रेजेंट दे रखी है, एट ईयर अगो मतलब होगा थर्टी सिक्स, तुम्हारा थर्टी सिक्स नहीं, हाँ थर्टी फोर, ठीक है। अब थर्टी फोर दे रखा है कि five times the age of Y. <clears throat> अब आपको वाई की एज पता नहीं है, पहले तो आपको एक बारी इनकी एज पता करनी पड़ेगी। जैसे यहाँ पे उन्होंने क्या बोल रखा है कि at a times of your birth I was twice as old as you are at present, मतलब वाई की एज अभी तक नहीं पता है। If the present age of X is forty two है, ठीक है, तो एट ईयर्स अगो चौंतीस हो जाएगी, चौंतीस मतलब the age of X was five times the age of Y, तो यहाँ पे फाइव टाइम्स एज मतलब जनरली ये, ये पर्टिकुलर चीज़ होने की प्रोबेबिलिटी लीस्ट है। यहाँ पे देखते हैं after fourteen years the age of X would be two times the age of Y. Fourteen years कितने हो गए, फिफ्टी सिक्स। <clears throat> अब बोल रहा है X would be the two times of Y, Y की हो गई ट्वेंटी एट, ये हो गया। अब यहाँ पे ये चीज़ देखो, ये चीज़ तो यहाँ से आई है, एक बारी आप इसको अगर यहाँ पे इसकी ट्वेंटी एट है, ठीक है, ये बोल रहा है कि आफ्टर फोर्टीन ईयर्स मतलब इसकी फोर्टी टू और इसकी आप फोर्टीन ईयर पीछे जाओ फोर्टी टू, ये आ गया फोर्टीन क्योंकि चौदह चौदह दोनों को पीछे लेके जाना है ना, अगर तुम बी ऑप्शन को एक्सप्लोर करोगे, ठीक है। अब यहाँ पे बी का देखो, यहाँ पे देखो X at Y at the time of your birth, मतलब इसके बर्थ कितना था, मतलब जब ये जीरो, मतलब जब बॉर्न हुआ था, I was twice as old as you are at present, getting that. इसका देखो अब इस प्रेजेंट, इस बंदे की प्रेजेंट एज कितनी है, फोर्टीन, ये आपने फाइंड आउट कर दिया है। और इसने बोला बर्थ के टाइम में, तो बर्थ के टाइम में इतनी कितनी होगी, ट्वेंटी एट होगी, और इसकी होगी जीरो, तो ये ट्वेंटी एट इसका डबल है ना, गेटिंग that. तो आपको क्या करना है कि ऑप्शन को एक्सप्लोर करके क्वेश्चन करना है। ये, ये तो होगा नहीं, पहला तो गलत है। दूसरा क्या बोल रहा है, आपको इतना आ गया, जैसे ये देखो फोर्टीन ईयर्स, आपको पता है फोर्टीन ईयर्स, चौदह साल बाद बोल रहा है, तो ये छप्पन हो गया और उसका आधा है मतलब ट्वेंटी एट हो गया। तो अब ये क्या बोल रहा है, <clears throat> your birth, मतलब at a times of your birth I was twice as old as you are at present, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये इसकी परसेंटेज निकालो, तो ये परसेंटेज हो गई उनकी चौदह और बयालीस, ठीक है। तो ये थ्री एक्स है यहाँ पे ज़्यादा, <clears throat> एक चीज़ हो गई। दूसरी चीज़ क्या है कि यहाँ पे इन्होंने बोला है कि at a time of birth, तो बर्थ के टाइम में ये जीरो होगा, मतलब ये ट्वेंटी एट है, तो ट्वेंटी एट इसका डबल है, गेटिंग that. अब आप इस पर्टिकुलर सेकंड ऑप्शन को भी देख लो, अब आपको एज पता चल गई इसकी फोर्टी टू है और इसकी चौदह है, तो देखो आठ साल अगो इसकी चौंतीस थी और इसकी होगी आठ साल एगो तुम्हारी छः, तो छः थ्री छः पंजा तीस होगी। यहाँ पे अगर तीस होता ना तब ये सही हो जाता, गेटिंग that. तो आपको क्या करना है कि ऑप्शन को अच्छे से एक्सप्लोर करना है, जैसे जैसे दे रखा है उसके हिसाब से पुटअप करना है, आंसर ऐसे निकल जाएगा, ठीक है। ये बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को हार्डली पाँच सेकंड लगेंगे आपको करने के लिए अगर आपने ये ट्रिक अपना ली तो। If the price of an article is decrease by twenty percent, हमने ट्वेंटी परसेंट रेशियो ब्रेक हुआ है, मतलब पाँच से चार गया है, तुम अगर भले ही सौ से अस्सी कर लो सेम बात आएगी, ठीक है। तो, तो हमेशा रेशियो को इसी वैल्यू में लेना है, एक से दस तक वाले में। अगर दस परसेंट इंक्रीज डिक्रीज हुई है तो दस से नौ हो जाएगा। ये आपको I think समझ आ गया होगा अब तक। तो फोर फाइव से फोर हो गया, ट्वेंटी परसेंट डिक्रीज हुई है। Then the new price is increase by पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट मतलब फोर के रेशियो में टूटा है तो पच्चीस परसेंट। अब देखो then what is the net changes, net changes देखो बीस और ये देखो बीस, कुछ चेंज ही नहीं हुआ एग्जैक्टली, can can not कहाँ होगा, जीरो परसेंट चेंज ए। तो दिस इज हाउ ये क्वेश्चन जस्ट देखते हो जाता कि पहले आपको बीस परसेंट के हिसाब से बढ़ाना है, फिर आपको पच्चीस परसेंट के हिसाब से बढ़ाना, खत्म। अगर आप इसको ऐसे नहीं करोगे तो ऐसे करके देख लो, अगर आपको एक बार ये समझने के लिए बीस परसेंट घटाए अस्सी और फिर घटाए बढ़ गया एक सौ, एक सौ पच्चीस, ठीक है। इनको आप करके देखो आपका आंसर सेम आ जाएगा जो यहाँ पे आ रहा था। जैसे फाइव टू फोर हुआ है, फिर फोर टू आपका फाइव हो गया, पच्चीस परसेंट बढ़ गया, ये बीस हो रहा है, ये भी बीस हो रहा है, गेटिंग that, बराबर है, कोई चेंज नहीं आया। यही क्वेश्चन सेम आपको उसमें रेक्टेंगल और सर्कल में लगाना है अगर क्वेश्चन आया तो, ठीक है। ये है, हाँ ये इजी क्वेश्चन है। When a certain number is multiplied by seven the product entirely comprises only of ये one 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 smallest number. इसको आप एक बार फटाफट से करके देख लो, मतलब मल्टीप्लाई पूछा है ना, इसको मल्टीप्लाई करके देख लो। एक इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में आपको ऑप्शन का थ्रू करना है, गूगल करना है, ठीक है। यहाँ पे तीन आ रहा है, यहाँ पे एक आ रहा है, यहाँ पे सात आ रहा है, एंड then आपका आ जाएगा पाँच एक, ठीक है। फिर देखो तुम, फिर तीन आ जाएगा, मतलब ये यहाँ पे टर्म ये एग्जैक्टली यहाँ पे फॉलो नहीं होगी, ठीक है। फिर आप यहाँ पे एक रख के देखो, मतलब ऐसे मैनुअली, तो सात थ्री इक्कीस एक आ गया, ठीक है, सात दो चौदह एक आ गया, फिर तुम्हारा आ, ये हो गया सात उनपचास उनपचास और एक पचास, ज़ीरो हो गया। फिर सात का तुम्हारा पाँच में पैंतीस पैंतीस और चार, उनचालीस हो गया। फिर तीन, सात एक तीन, दस, ये हो गए पहली टर्म। फिर हो गया तुम्हारा दूसरा सात इंटू तीन, इक्कीस तो यहाँ पे भी मुश्किल आना है। तो इसको एक बार सारों को चेक कर लेना, एक आदमी होगा। तो इसको ऑप्शन के थ्रू चेक करना है, फटाफट से चेक करना है कि एक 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 आते ही आपका ऑप्शन वो क्वेश्चन बन जाना चाहिए, ठीक है। एक बार इसको लेके देखते हैं सी को, पंद्रह सात सौ तिरासी, ठीक है, सात से इंटू किया, सॉरी उसमें हमने इलेवन से इंटू कर दिया था, उसको सात से इंटू करना था, ठीक है। यहाँ पे देखो सात तिरी इक्कीस, दो, सात आठ छप्पन और आठ, सात सात उनपचास, उनपचास और पाँच चौवन, ठीक है, पाँच पाँच दिन सात पैंतीस, पैंतीस और पाँच चालीस, चालीस का चार, चार फिर देखो सात, सात और चार ग्यारह, ये हो गया एक। अब दूसरे में जाओ, दूसरे में क्या होगा, सेम चीज सिचुएशन, दूसरे में जाना ही नहीं है, तो ये हो गया ये पर्टिकुलर टर्म, ठीक है। अब एक बारी ये सी नहीं होगा, अब इसको पहले हमने गलत कर दिया था, इसको देखो सात से इंटू करने का, ठीक है, सात तिरी इक्कीस, दो, सात दो नौ, ये भी नहीं होगा, ठीक है, ये हो गया, ये हो गया। अब पंद्रह सात सौ तेईस एक बारी देख लो, सात तिरी इक्कीस, सात दो चौदह, चौदह दो सोलह, ये भी नहीं होगा। अब आप एक बारी पंद्रह आठ सौ तिहत्तर इसको देख लो, सात, तो सात तिरी इक्कीस, इक्कीस में दो, सात सात उनपचास, उनपचास दो इक्यावन, सात आठ छप्पन, छप्पन और पाँच इकसठ, और सात पंजा पैंतीस और छः इकतालीस, और सात और सात और चार ग्यारह। एग्जैक्टली गेटिंग दैट. तो आपको क्या करना है, ऑप्शन को एक्सप्लोर करना है। ये देखो सारी एक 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 आ गई है, तो ये जो पर्टिकुलर ऑप्शन है ये सही है। तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में आपको हमेशा ऑप्शन के थ्रू एक बारी फटाफट से देख लेना है, जो ऑप्शन बैठेगा वो निकल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, और इस क्वेश्चन में हमेशा टाइम एंड वर्क के क्वेश्चन में एक इमेजनरी वैल्यू लेनी है। इमेजनरी वैल्यू किसकी लेनी है, जो ऑप्शन दिए हुए हैं। जैसे मैं बताऊंगा आगे कि इमेजनरी वैल्यू लेनी कैसी है। यहाँ पे बोल रहा है कि a man complete seven eight of a job, मतलब सात बटा आठ जॉब कर देता इक्कीस दिन में, तो आठ बटा कितनी कर देगा, चौबीस दिन में कर देगा। ये तो आपको बेसिक समझ में है कि भाई यहाँ पे तीन दिन ले रहा है, तो यहाँ पे कितना लेगा, मतलब आ, सात का जो सात बटा आठ है वो कर रहा है इक्कीस में, मतलब इंटू तीन कर रहा है, और आठ का कितने कर लेगा, ट्वेंटी फोर डेज कर लेगा, मतलब एक दिन में वो तीन यूनिट करता है, तो आठ दिन में चौबीस, मतलब आठ दिन में वो चौबीस यूनिट कर देगा। मतलब एक तरीके से इसमें अगर आप डेज में करोगे तो दिन की वो करता है, मतलब इक्कीस दिन में सातवां पार्ट करता है, तो अट्ठाईस चौबीस दिन में तुम्हारा वो पूरा आठ का पार्ट कर लेगा। अगर तुम्हें समझ आए तो एक पार्ट की वैल्यू आ जाती है इसमें, इसमें देखो सात बट्टा ये देख लो आठ, इसमें एक पार्ट की वैल्यू आ गई है इंटू तीन, ठीक है, वो रहा है, तो चौथे पार्ट में कितना होगा ट्वेंटी फोर। यहाँ पे देखो एक पार्ट की वैल्यू कितनी आई है तीन, तो ये ये क्वेश्चन हो जाएगा आठ थ्री चौबीस, ठीक है, ये हो गया। यहाँ पे वही रेशियो है जैसे हमने ऊपर करा था ना, पाँच रेशियो चार हो जाएगा, मतलब प्राइस बढ़ी थी चार से पाँच, तो एक में कितना उसको राइस कम खरीदना पड़ रहा था छः, तो यहाँ पे देखो यहाँ पे बोल रहा है कि seven eight job, seven eight job कर रहा है इक्कीस दिन में, तो ये कितना उसका गुणे में कर रहा है तीन, एक दिन का तीन, इसमें तीन मल्टीप्लाई करो तो आठ दिन का चौबीस दिन हो जाएगा। ये आ गया कि ये बंदा चौबीस दिन में काम खत्म करेगा, ठीक है। How many more days will it take him to finish the job if quantum of work is further increased by पचास परसेंट। मान लो कि उसका जो वर्क था वो चौबीस यूनिट था, ठीक है, अब वो चौबीस यूनिट वर्क था, ये आपने कर लिया कि चौबीस यूनिट वर्क वो चौबीस दिन में कंप्लीट कर रहा है, मान लो ए पर्सन ने। ये यूनिट हमेशा मान लेनी है उसके हिसाब से, जो भी दे रखा है एलसीएम, जैसे इसमें चौबीस ए की वैल्यू दे रखी तो आप चौबीस ए को एज्यूम कर सकते हो कि चौबीस यूनिट वर्क है, चौबीस यूनिट वर्क है, चौबीस दिन में कर रहा है, ठीक है। और इन्होंने बोला कि क्वांटम ऑफ वर्क साठ पचास परसेंट बढ़ा दिया, पचास परसेंट कितना होगा, चौबीस यूनिट का छत्तीस यूनिट हो जाएगा। गेटिंग दैट. अब देखो ये क्या बोल रहा है कि हाउ मेनी मोर डेज, ये particular term is important, more days कितने लगेंगे, मतलब उसको आठ दिन तो लग गए हैं, और कितने दिन लगेंगे। अब एक चीज़ देखो यहाँ पे देखा, it will it take him to finish the job if the quantum of work is further increased by the पचास परसेंट। चौंतीस यूनिट हो गया तो चौंतीस दिन, चौंतीस यूनिट में उसको कितना टाइम लग जाएगा टोटल, मतलब छत्तीस यूनिट पे, सॉरी छत्तीस यूनिट पे छत्तीस दिन लग जाएँगे। गेटिंग दैट. और उसका टाइम पीरियड उसके हिसाब से आ, उसने कितना कर दिया, इक्कीस दिन का काम कर लिया है। उन्होंने बोला ना कि seven eight of job complete in इक्कीस डेज, इक्कीस दिन में तो वो काम कर लिया, अब उसको टोटल काम लग रहा है छत्तीस दिन में, तो छत्तीस माइनस इक्कीस तुम्हारा पंद्रह दिन काम आ गया। गेटिंग दैट. तो आपको क्या करना है, टाइम एंड वर्क के क्वेश्चन में हमेशा एक उसका, जैसे यहाँ पे चौबीस यूनिट है, चौबीस दिन में काम कर रहा है तो चौबीस यूनिट ले लो। इन्होंने पूछा छत्तीस यूनिट, तो एक दिन की एक यूनिट कर रहा है तभी चौबीस यूनिट चौबीस दिन में काम खत्म हो रहा है, तो छत्तीस यूनिट छत्तीस दिन में कर लेगा, और इक्कीस दिन का इन्होंने ऑलरेडी कर लिया है तो पंद्रह दिन एक्स्ट्रा और करेगा। ठीक है, यहाँ पे देखो ये क्वेश्चन इमेजनरी वैल्यू से हो जाएगा। ये बोल रहा है कि the sum of first sum of five consecutive integers can be सौ। अब एक चीज़ देखना हमेशा, तुम अगर मान लो जैसे मैं इमेजनरी वैल्यू पे बात करूंगा, अब इन्होंने सौ बोला है ना सम ऑफ फाइव इंटीजर, तो उसका क्या मतलब है, जो उसका एवरेज आएगा ना वो जैसे इन पर्टिकुलर टर्म का जो पांच टर्म्स का एवरेज आएगा ना वो इंटू पाँच सौ होगा। जैसे क्या होगा, जैसे एक एग्जांपल दे रहा हूँ, जैसे ये टर्म है आठ नौ दस ग्यारह बारह, ये कंजिक्यूटिव सीरीज है, तो इसका एवरेज क्या है दस, दस इंटू आप पाँच करो तो पचास। गेटिंग दैट. जो एवरेज होगा ना वो ये संख्या होगी। तो इस पर्टिकुलर टर्म में आपको ये एग्जैक्टली समझ आना चाहिए कि इन्होंने पांच कंजिक्यूटिव टर्म्स का सौ एवरेज दिया तो इसका एवरेज क्या आएगा, बीस आ जाएगा एवरेज, और पांच कंजिक्यूटिव टर्म में से दो आगे हो जाएगी दो पीछे हो जाएगी। ये थोड़ा सा आपको बेसिक LOGIC से बेसिस पे निकल गया होगा कि ये टर्म्स है। तो हो सकता है ये फॉलोइंग स्टेटमेंट पूछा है कि sum of five consecutive integer can be, तो कैन बी हो सकता है सौ। ठीक है, the product of three consecutive natural number can be equal to their sum. अब देखो यहाँ पे उन्होंने खेल किया है कि यहाँ पे बोला है product of three consecutive natural number, पहले आप एक दो से करो, एक दो तीन, ठीक है, numbers can be equal to their sum, sum क्या है इनका छः और इनका प्रोडक्ट क्या है छः। कितना इजी क्वेश्चन है, आपको ज़्यादा दिमाग ही नहीं लगाना है, क्वेश्चन को ओपन अप करना है। गेटिंग दैट. अगर आप ओपन अप क्वेश्चन करना स्टार्ट हो गए तो आपका लगभग लगभग क्वेश्चन निकल जाएगा। ठीक है, ये सेम क्वेश्चन है, आ, ये देखो, ये तो आई थिंक बहुत ईजी है, बट एक बार आपको ये देखना है कि ये परसेंट वाला गेम कैसे करना है। ठीक है, P scored forty percent more marks than Q, मतलब पी कर रहा है तुम्हारा forty percent, forty marks more than Q, मतलब ये क्यू है, ये फोर्टी परसेंट मोर कर रहा है in exam. If Q score ten percent less, मतलब क्यू क्या बोल रहा है, ये परसेंट में बात कर रहा है कि टेन परसेंट लेस मार्क्स किया है। गेटिंग दैट. तो जो परसेंटेज, जो रेशियो ब्रेकअप हुआ वो दस में हुआ है, मतलब दस से नौ में हुआ है।
गेटिंग दैट दस परसेंट बोल रहा है ना कि भाई क्यू स्कोर टेन परसेंट ये क्यू का है और ये पी का है। जो हमने ऊपर बात करी थी ना, ये भाई दस परसेंट में ब्रेक हो रहा है मतलब टेन परसेंट कम कर रहा है, ये जो पी का है, ये और ये क्यू का है। समझ में आया आपको कि Q is scoring ten percent less than P ten percent है मतलब एक रेशियो में ब्रेक हुआ है तो दस का नौ हो गया। अब आप एक बात देखो कि दस का नौ और ये है पी एंड ये क्यू ये बोल रहा है कि चालीस मार्क्स है तो एक रेशियो की वैल्यू कितनी है? चालीस। दस रेशियो की वैल्यू कितनी हो जाएगी? चार सौ और नौ की हो जाएगी तीन सौ साठ। समझ आया ये कंसेप्ट ये बहुत ईजी कंसेप्ट है। अगर आप एक बार पकड़ में आ गए ना तो आपका क्वेश्चन मैनुअली काम ही नहीं करना पड़ेगा, जस्ट भी देखते क्वेश्चन हो जाएगा। अब देखो then how much did Q score Q का आ जाएगा सीधा तीन सौ साठ। देखो कितना इजी क्वेश्चन हो सकता है। इसको जस्ट अगर आप थोड़ा और प्रैक्टिस करोगे तो आप इसमें एक्सपर्ट बन जाओगे कि जब रेशियो का टेन परसेंट ब्रेक हुआ है, कम है तो टेन का नाइन है और इन्होंने फोर्टी रेशियो दे रखा है, एक रेशियो के बराबर फोर्टी है तो ये चार सौ, ये तीन सौ छत्तीस। इसको प्रैक्टिस करना आप एक बार जो भी मॉक वगैरह दे रहे हो, ये आपका क्वेश्चन, ये जो इस टाइप के क्वेश्चन है वो बहुत ईजी हो जाएँगे। सब में रेशियो का काम करेगा, पाँच से छः बढ़ेगा या चार से तीन हो जाएगा, पच्चीस परसेंट कम हो जाएगा, बीस पर दस परसेंट कम होगा, हर चीज़ को आप रेशियो में ब्रेकअप कर सकते हो, ठीक है। ये क्वेश्चन ईजी है, इस क्वेश्चन को ऑप्शन से, ये क्वेश्चन ऐसे होते हैं ना, उसको ऑप्शन से ब्रेकअप करना। जैसे देखो in an objective type of question 90 question आते हैं, ठीक है। Five marks are allotted for the every correct answer, मतलब करेक्ट के आपको पाँच मिलते हैं, जैसे UPSC में दो मिलते हैं, and two marks can be are deducted for the every wrong answer, मतलब दो माइनस में होते हैं, ठीक है। After attempting all the ninety question, बंदे ने सौ के, जैसे UPSC में सौ के सौ कर दिए, इसमें नाइन्टी क्वेश्चन किए, एक स्टूडेंट गॉट टोटल तीन सौ सत्तासी मार्क्स, ठीक है। What is the number of incorrect responses, इसमें आप इतना नहीं निकाल सकते, इसमें फटाफट एक ऑप्शन यही है कि आप ऑप्शन को एक्सप्लोर करो, ऑप्शन नौ करो पहले, नौ इनकरेक्ट किए तो नौ इंटू दो माइनस में दो होगा ना, ठीक है, तो नौ इंटू दो अठारह हो गए, और उसने करेक्ट कितने किए होंगे, एटी किए होंगे, एटी फाइव सॉरी, अरे एटी वन सॉरी, क्योंकि एटी फाइव एटी वन पीछे रह गए ना, तो अब देखो पाँच आठ पंजा चालीस, अब देखो ये पर्टिकुलर हो गया, अब इसमें से अठारह हटाओ, तो अठारह हटाओगे तो आपका अराउंड आंसर हाँ तीन सौ सत्तासी आ गया। देखो फर्स्ट ऑप्शन में आंसर है, खत्म। अब आया कैसे है, पहले आपने एक ऑप्शन उठाया, ये पिकअप किया कि नौ क्वेश्चन इन्होंने गलत किए तो इनके अठारह मार्क्स माइनस में हो गए, ठीक है। इन्होंने गेटअप कितने किए, एटी एटी वन क्वेश्चन सही किए, कितने आए मार्क्स उनके आठ सौ, चार सौ पाँच मार्क्स आ गए, लेकिन उसके कम कितने होंगे, अठारह मार्क्स कम होंगे, तो अठारह मार्क्स आप कम करो, सीधा तीन सौ सत्तासी आंसर आ जाएगा। गेटिंग दैट. अब एक बार और ऑप्शन एक्सप्लोर कर लो, तेरह कर लो, तेरह इंटू दो छब्बीस क्वेश्चन, ये छब्बीस मार्क्स माइनस में हो गए। अब उसने सही कितने किए, सेवेंटी सेवन, <coughs> क्योंकि नब्बे में से तेरह हटाने पड़ेंगे, सेवेंटी सेवन इंटू फाइव ये हो जाएगा सात पाँच पैंतीस तीन, सात पाँच पैंतीस तीन अड़तीस, तीन सौ पचासी, तीन सौ पचासी तो हो गए नहीं, तीन सौ सत्तासी तो उसके मार्क्स है। जब तुम तीन सौ पचासी में से छब्बीस कम कर दोगे तब तुम्हारा अराउंड जितना भी रहेगा वो तीन सौ सत्तासी तो कम ही रहेगा। गेटिंग दैट. तो सबसे लीस्ट संख्या होगी, ज़्यादा नहीं होगी। और तुम अगर सीधा ही ऑप्शन के थ्रू थोड़ा बेसिक लगाओगे तो इतना तो नहीं होगा, तीन सौ सत्तासी तो उसने ऑलरेडी मार्क्स हासिल कर लिए है, मतलब मैक्स मार्क्स कितना होगा, अगर तुम फटाफट से ही ऑप्शन एक्सप्लोर करोगे तो अराउंड चार सौ पचास होगा। तो जो लीस्ट कम इनकरेक्ट होगा ना वही ऑप्शन होगा। मतलब तियालीस अगर तुम इनकरेक्ट कर रहे हो तो तियालीस इंटू तीन दो, तो तुम्हारा एटी सिक्स तो मार्क्स ये हो गए, तुमने सही नहीं किए तो फोर थ्री एटी सेवन तक तुम पहुंच ही नहीं पाओगे ना। तो तुम सीधा ही अगर थोड़ा बहुत LOGIC लगाओगे तुम इन दोनों ऑप्शन को सीधा ही हटा सकते हो, जस्ट इन दोनों में रह जाओगे, ठीक है। इन दोनों में दोनों को एक्सप्लोर कर लो, हो जाएगा। ये क्वेश्चन ईजी है, देखो at which of the following times do the hour जो आर एंड है and the minute end of the clock make an 180 degree with each other. अब यहाँ पे देखो बेसिक आपको इतना पता है कि ये बारह होते हैं, ये छः, ये तीन और ये नौ, इतना आपको पता है। यहाँ पे बोल रहा है कि सात बजे सात से पाँच, सात पाँच से, ये दो हज़ार इक्कीस का ही क्वेश्चन है, ठीक है। आप सात बजे देखो, ये सात, ये आठ, <clears throat> सात बजे यहाँ पे, और बोल रहा है कि एग्जैक्ट सात बजे से, तो एग्जैक्ट सात बजे पे वन एटी का नहीं बनाएगा, ये गलत हो गया। बिटवीन सात से सात पाँच, अब यहाँ पे एक चीज़ आओ, <clears throat> ये तुम्हारा सात पाँच हो गया और ये तुम्हारा सात दस हो गया, मान लो आपने एक बेसिक देखा है, तो जब <clears throat> ये सात पाँच पे आएगा ना यहाँ पे, तो ये थोड़ा सा आगे चला जाएगा, गेटिंग that, <coughs> तो वो कम बनाएगा, वन एटी का नहीं बनाएगा। अब आप आओ एट एग्जैक्टली मतलब उस पे सात पाँच पे, तब भी नहीं होगा, और सात से सात पाँच में बोला है तो सात से सात पाँच में तो कहीं नहीं बनाएगा, मतलब क्योंकि यहाँ पे ही ज़्यादा ही है, गेटिंग that. इसको आप एक बार खुद मैनुअली करना। यहाँ पे देखो डी में बिटवीन सात पाँच एंड सात दस, अब यहाँ पे देखो आप, इन्होंने बोला कि सात पाँच और सात दस, ये सात है और ये तुम्हारा पाँच है और ये तुम्हारा दस है। तो यहाँ पे एक चीज़ करो कि ये जब भी इधर आएगा ना थोड़ा एक्स्ट्रा आएगा, जैसे ये पाँच से इधर आगे बढ़ेगा तो ये भी थोड़ा आगे बढ़ेगा, तो एक टाइम आएगा कि ये कहीं ना कहीं इधर इधर डायरेक्शन में होगा जहाँ पे वो एग्जैक्टली वन एटी होगा। <coughs> गॉट that. तो ये जो ब्रॉड टर्म है ये सही हो जाएगा कि इस पर्टिकुलर एरिया में आपका 180 का डिग्री एंगल बनेगा, वो कहीं पे बनेगा वो आपको नहीं पता, लेकिन आपने एक जनरली ब्रॉड देख लिया कि यहाँ पे बनेगा, गेटिंग that. तो ये क्वेश्चन ऐसे ईजिली हो जाता। ये क्वेश्चन बहुत ईजी है, इन दोनों का एवरेज देखना है, मैनुअली करोगे तब भी हो जाएगा, ठीक है। ये देखो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, और इस क्वेश्चन में मैं क्यों ट्रिक बता रहा हूँ, क्योंकि <clears throat> तो मैं एक चीज़ करनी है कि इमेजिनरी वैल्यू के कंसेप्ट पे क्वेश्चन निकालने हैं, ठीक है। Consider all the three digit number without repetition of digit obtained using three non zero digits which are multiplies of three. <coughs> ये बोल रहा है कि थ्री के मल्टीपल है, कौन से, थ्री सिक्स नाइन, यही होंगे नॉन जीरो डिजिट। फिर बोला है let S be their sum, अब एस उनका सम है तो कितनी संख्या हो सकती है कि ऑल द थ्री डिजिट, ठीक है। तो थ्री सिक्स नाइन हो सकता है, सिक्स नाइन थ्री हो सकता है, ठीक है। फिर तुम्हारा नाइन, अ, सिक्स थ्री हो सकता है, ये हो सकता है तीन। <clears throat> उसके बाद में तुम्हारा हाँ ये हो जाएगा, उसके बाद में आई डोंट थिंक कि कोई और टर्म होगी, सिक्स हो गया, नाइन हो गया, एंड हाँ ये हो सकता है कि सिक्स थ्री नाइन हो सकता है, मतलब यहाँ पे ये हो सकता है, एक सेकेंड ये हो गया, फिर तुम्हारा थ्री नाइन सिक्स हो सकता है, फिर सिक्स, अ, थ्री नाइन हो सकता है, फिर सिक्स नाइन थ्री हो सकता है, <coughs> फिर तुम्हारा नाइन थ्री सिक्स हो सकता है, और फिर तुम्हारा नाइन सिक्स थ्री हो सकता है। ये नौ टर्म्स होंगी, दो दो चार दो छः टर्म्स होगी, सॉरी। इनको आप एक बारी जोड़ लो, let x be their sum, तो यहाँ पे सम करो, यहाँ पे देर का है let S be their sum, sum करो, तीन छः नौ, नौ और नौ अठारह, अठारह और, आ, नहीं नहीं तीन और छः नौ, हाँ नौ और तीन बारह, बारह और नौ हो गए आपके इक्कीस, इक्कीस और पंद्रह छत्तीस, मतलब तीन, ठीक है? <coughs> ये नौ ये नौ हो गए, नौ और नौ अठारह, इक्कीस इक्कीस और पंद्रह, छत्तीस, ये भी छत्तीस होगा, ये उनचालीस, तीन हासिल। और ये भी आई थिंक सेम ही बैठेगा कि नौ नौ अठारह अठारह और बारह तुम्हारा तीस तीस और छः छत्तीस छत्तीस और तीन, ये उनचालीस हो गया। तो ये है, ये आ गया तुम्हारा थ्री नाइन नाइन सिक्स इनका सम। ठीक है? अब एक चीज़ देखो। S is always divisible by nine अब यहाँ पे देखो नाइन का होगा नहीं होगा नाइन का आपको डिविजिबल पता है। अब ये टर्म्स आ गई ना, ये जैसे ही आएगा, ये आप अगर यहाँ पे कैलकुलेट करके देख लो कि ये सेवेंटी फोर का डिविजिबल है या नहीं है तो आपका क्वेश्चन ऑलमोस्ट निकल जाएगा। लेकिन मैंने ये क्वेश्चन डिस्कस करने का मेरा ये वे है ना कि आपको कभी डरना नहीं है। जैसे भी क्वेश्चन बोले, आपको क्वेश्चन के हिसाब से एक्ट करना है, ठीक है? तो जैसे जैसे आप निकालोगे तो आपका लगभग लगभग उस हिसाब से ऑप्शन निकल जाएगा कि ये सेवेंटी फोर से डिविजिबल है या नहीं है। तो आप अगर इसको देखोगे तो ये सेवेंटी फोर से एग्जैक्टली डिविजिबल है, प्लस नाइन से है या नहीं है तो नाइन से एक बार देख लो कि नाइन से भी एग्जैक्टली है, क्योंकि नाइन का यहाँ पे दोगे छत्तीस, तीन, यहाँ पे तीन बच जाएँगे, छत्तीस में तीनों नाइन का चला जाएगा। सेवेंटी फोर का एक बार आप देख के देख <coughs> देखो आपका सेवेंटी फोर भी निकल जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ऐसे निकल जाता, बहुत ईजी क्वेश्चन है, जस्ट इमेजनरी वैल्यू के बेसिस पे निकल जाता। ये क्वेश्चन ईजी है, आई थिंक आप एक बार करना, मतलब ट्राई। जैसे देखो यहाँ पे मैं आपको एक बार एक्सप्लेन कर लेता हूँ कि in a group of one twenty person है टोटल है, eighty are Indian, eighty Indian and rest are the foreigners, मतलब कितने हो गए, फोर्टी आर फॉरेनर्स, ठीक है। Further seventy percent in the group can speak English, मतलब इनमें से सेवेंटी परसेंट है जो स्पीक इंग्लिश कर सकते हैं, मतलब अपना इंग्लिश बोलते हैं। The number of Indians who can speak English, मान लो एक्सट्रीम केस में कि ये जो सत्तर स्पीक इंग्लिश <coughs> जो मतलब सत्तर लोग जो इंग्लिश बोल रहे हैं ना, उसमें से फोर्टी परसेंट तुम्हारा फॉरेनर हो, मतलब इन्होंने पॉसिबिलिटी दी है। फोर्टी अगर फॉरेनर हो तो इंडियन कितने बोल सकते हैं, तीस, ठीक है, तीस ही बोल सकते हैं जनरली। अब यहाँ पे देखो तुम्हारा डायरेक्टली तीस हो सकता है, और इन्होंने बोला तीस और लेस, मतलब लेस तो होगा ही नहीं ना, मतलब ये है कि चालीस से इकतालीस तो लोग ही नहीं है ये, ठीक है, तो तीस से लेस नहीं होगा, तीस से ज़्यादा हो सकता है। मान लो यहाँ पे पैंतीस बोलते हो तो यहाँ पे कितने बोल जाएँगे, यहाँ पे भी पैंतीस बोल जाएँगे, तो तीस और उससे ज़्यादा हो सकते हैं, लेकिन तीस एग्जैक्टली नहीं होंगे। क्या पता एग्जैक्टली दिया ही नहीं है ना इन्होंने, ये थोड़ा ना बोला है कि ये फोर्टी परसेंट ही जो फोर्टी लोग हैं वही फोर्टी इंग्लिश बोलते हैं तुम्हारा, गॉट दैट. तो ये क्वेश्चन ऐसे निकल जाता, बहुत ईजी क्वेश्चन है, जस्ट थोड़ा सा माइंड लगाना आपको, क्वेश्चन आपका निकल जाएगा। <clears throat> हाँ ये क्वेश्चन बहुत ईजी है। यहाँ पे बोल रहा है कि यूनिफॉर्म स्पीड बढ़ा दी है, तो आप इसको मैनुअली करोगे, जैसे 1.5 ये गया, 1.5 ये गया, यहाँ पे देर का है, देखिए देखो the places are separated by distance, पंद्रह किलोमीटर का डिस्टेंस है, X walk with the uniform speed of 1.5 K ये एक्स का हो गया, and then Y walk with the uniform speed of one K M, ये वन के एम सॉरी, हाँ ठीक है, in the first hour, then second hour में ये वन पॉइंट पच्चीस जाता है, ये वन पॉइंट पचास जाएगा तुम्हारा with a uniform speed of one twenty and the second hour and third hour में ये ज़्यादा पचास, तो ये तुम्हारा एक पॉइंट फाइव। ऐसे करोगे तो धीरे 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 ये तुम्हारा ये एक पॉइंट पचहत्तर हो गया, ये तुम्हारा एक पॉइंट पचास हो गया, ये तुम्हारा एक पॉइंट पचहत्तर के आगे दो हो गया, ठीक है? <clears throat> पहले पाँच आवर्स का वाले का देख लो, पाँच आवर्स में क्या है? आ, ये बैठेगा एक दो तीन चार पाँच आवर्स में हो रहा है तो पाँच में ये कितना बैठ जाएगा? ये होगा तुम्हारा साढ़े सात और इसका पाँच आवर्स का निकाल दो तो ये हो गया तीन और ये भी हो गया तीन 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 छः छः और छः साढ़े सात। ठीक है जब भी कैलकुलेट करना हो तो एक्सट्रीम को कैलकुलेट करो। एक्सट्रीम क्या है? तीन यहाँ पे भी तीन एक डेढ़ साढ़े सात साढ़े सात हो गया पाँच घंटे में मिल रहा है एक दो तीन चार पाँच घंटे में। Plus they meet at midway midway मिल रहा है साढ़े सात और साढ़े सात। तो इसको मेंटली करना है और मेंटली मतलब मैनुअली करना है आपको ऐसे लेके। ठीक है ये क्वेश्चन ईजी था। ये क्वेश्चन आई थिंक ईजी है देखो। <clears throat> इस क्वेश्चन में पैटर्न फाइंड आउट करना है कि मल्टीप्लिकेशन है या आ, तुम्हारा एडिशन हुआ है या डिविजिबल है। यहाँ पे देखो तीन सात उसका दस। ठीक है तीन प्लस सात दस। यहाँ पे देखो छः प्लस तीन नौ। तो यहाँ पे कितना होगा? दस प्लस तीन तेरह। तो ये तीन ए सी आ गया तो बी बाकी है तीन बी। यहाँ पे देखो उन्होंने ये भी गेम प्ले किया है बी सी का बी और ए का। मतलब बी सी ए तीनों का प्ले किया है। गेटिंग that तो यहाँ पे डेफिनेटली होगा तीन ही, लेकिन होगा कौन सा? तो सी ए आ रखा है बी आएगा, यहाँ पे सी ए आ रखा है तो बी आ जाएगा। This is the most simplest question ठीक है? यहाँ पे देखो। <clears throat> इजी क्वेश्चन है बट मैं क्यों बता रहा हूँ? जस्ट टू मेक श्योर कि आपको एंगल से भी डरना नहीं है। यहाँ पे देखो ए वुमन रन्स बारह के एम टुवर्ड्स हर नॉर्थ ये नॉर्थ है, बारह के एम ये बंदी गई है, ठीक है? Then six K M towards her south ये मान लो, ये तुम्हारा six K M towards south ये आ गई यहाँ पे, ठीक है? And then eight K M towards her east ये आ गया एट के एम मान लो ईस्ट में। <clears throat> In which direction she is from her starting point starting point यहाँ पे था और डायरेक्शन कौन सा ये तो ये कौन सा हो गया? नॉर्थ ईस्ट यहाँ पे देखो, और डिग्री एंगल सारों का पैंतालीस दे रखा है, कोई इशू नहीं है। मतलब पैंतालीस डिग्री श्योर है, लेकिन डायरेक्शन कौन सी है? नॉर्थ ईस्ट की। यहाँ पे देखो south of east north of east यहाँ पे देखो एंगल लेस देन और एंगल मोर देन यहाँ पे क्या करना पड़ेगा आपको कि इन्होंने <clears throat> जैसे एक चीज़ देखो, इन्होंने पहले बोल रखा है बारह, ये तुम्हारा छः छः तक हाँ साउथ में, फिर आठ गई है, ठीक है एंड then ये बना है। तो यहाँ पे एक बारी आपको जो पाइथागोरस नियम है उसके बेसिस पे ये क्वेश्चन निकल जाएगा। प्लस ये है कि ये किस डायरेक्शन में है, पैंतालीस से ज़्यादा या पैंतालीस से कम है, तो वो क्वेश्चन ऐसे हो जाएगा आपका एक, एक बार डायरेक्शन देखना है, प्लस ये अगर आप वैल्यू पुटअप करोगे तो आपका क्वेश्चन ईजिली निकल जाएगा। बट मैंने क्यों डिस्कस किया है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आप इसी के बेसिस पे निकालो उनको मैनुअली करके, ठीक है। यहाँ पे दे रखा है कि images of the consonant in the image, जो इंग्लिश अल्फ़ाबेट की इमेजेस है, are observed in the mirror. What is the number of image of these which do not look like their original shapes. मतलब आपको उल्टा करना, आप क्या कर सकते हो, पेपर पे लिख लो आप थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा करके, मतलब थोड़ा जोर पेन देके A B C D E लिख के फिर पेपर को उल्टा करके एक बार ही देख लो कि कौन सा दिखेगा। जैसे ए है, ए भले ऐसे लिखो भले ऐसे लिखो, ए का सेम ही है, ठीक है। बी कैसे हो जाएगा, बी ऐसे हो जाएगा, सी ऐसे हो जाएगा, ठीक है, डी ऐसे हो जाएगा, तो ये नहीं होंगे, ठीक है ई का क्या होगा? ई सीधा ई ऐसा है, लेकिन उल्टा ई ऐसा हो जाएगा। ठीक है, फिर एफ़ है, फिर एफ़ है, ये उल्टा हो जाएगा। ठीक है जी का हम लिखते हैं तो ये जी ऐसे करके ऐसे हो जाएगा, कुछ और उल्टा हो जाएगा। ठीक है एच सेम रहेगा। तुम भले मिरर में कैसे देखोगे आई सेम रहेगा। तो इसको एक बार आप मैनुअली मतलब लिख के करके कर सकते हो। ठीक है, ये हो गया। ये क्वेश्चन भी सेम एग्जैक्ट जो हमने पहला क्वेश्चन डिस्कस किया था फ्रॉग इतना जाता है तो वो कब तक वापस आएगा। इसमें क्या बोल रखा है कि ये बोल रखा है कि बॉय प्ले ये देखो सेम क्वेश्चन UPSC रिपीट करता है कि a boy plays with a ball and he drops it from a height of डेढ़ सौ मीटर। ठीक है? Every time the ball hits the ground it bounce back with the back to attain four fifth मतलब जितना भी आ रहा है, वो फोर फिफ्थ वापस हाइट ले लेता है, ठीक है? The ball does not bounce further if the previous height is less than मतलब पचास सेंटीमीटर तक जाना है, ठीक है? तो वो कितना होगा? तो उस वाले पर्टिकुलर टॉप LOGIC को यूज़ करना आपको कि जितना भी वो गिरता है, उसका फोर फिफ्थ वापस उसके हाइट ले लेता है। मान लो 150 से वो गिरा है बॉल गिरी है तो उसका फोर फिफ्थ हाइट आ गया तो 150 का फोर फिफ्थ कितना होगा? ये आ गया तुम्हारा <clears throat> तीन तीस, एक सौ बीस मतलब वो अभी एक सौ बीस की हाइट पे। फिर गिरा, फिर उसका फोर फिफ्थ निकालो आप। फोर फिफ्थ निकालो। ये हो गया तुम्हारा दो दो और चार, चौबीस इंटू चार, नाइन्टी सिक्स। अब वो नाइन्टी सिक्स पे तो आपको ऐसे ऐसे करते करते उस पर आना, पचास तक आना है। ठीक है? तो ये क्वेश्चन ऐसे निकल जाएगा। इजी क्वेश्चन है। ये देखो, <clears throat> हमने क्या डिस्कस करा था, जहाँ पे भी ऐसा वैल्यू आए, आप एक बार इमेजनरी वैल्यू ले लो। In a class sixty percent of the student are from India. मान लो सौ है टोटल स्टूडेंट, सिक्सटी इंडियंस है। एंड पचास percent of the Indians are girls, ये आपको अभी नहीं पता है। स्टूडेंट बोल रखा है। If thirty percent of the Indian students are girls, अब यहाँ पे क्या दे रखा है कि in a class of sixty percent are from India and fifty percent of the students are girls. तो अब श्योर नहीं है कि फॉरेनर कितने हैं, लेकिन अगर सिक्सटी परसेंट इंडिया है तो फॉरेनर हो गया चालीस, ये तो डाटा निकल गया यहाँ से। And fifty percent of the students are the girls, मतलब पचास गर्ल्स है इसमें। यहाँ पे देखा है कि तीस percent of the Indian student are girls, sixty का तीस परसेंट निकालो आप, सिक्सटी का तीस परसेंट जितना आया वो गर्ल्स हो जाएगा। Then what percent of foreign student are boys, यहाँ पे फिर आपका जितना गर्ल्स हो जाएगा पचास में से माइनस करने, प्लस जो जितना आ जाएगा वो फोर्टी में से देख के उसका परसेंट निकाल के निकालना है। गेटिंग that. तो आपको क्या करना है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में, सौ एज वैल्यू पुटअप करना है, सिक्सटी फोर्टी, फिर इसका तीस परसेंट दे रखा है तो आप तीस परसेंट निकालो, एक से एक गया, एक से ये एक गया, छः थ्री अठारह हो गया, अठारह हो गया मतलब अठारह गर्ल्स यहाँ पे है तो बत्तीस गर्ल्स वहाँ पे हो जाएगी और आठ बॉयज़ हो जाएंगे। यहाँ पे बोला है कि then what is the percentage of foreign student are boys, कितने हैं, आठ हैं, तो कितना है, चालीस का बोल रखा है तो चालीस में आठ कितना परसेंट हो जाएगा, ये तुम्हारा हो जाएगा पाँच से रेशियो टूटेगा तो बीस परसेंट हो जाएगा। गेटिंग that. तो this is how this particular question is easy. ये क्वेश्चन ईजी है। What is the value of P, तो ये डिविजिबल है, आप डिविजिबल मतलब ऐसे डिवाइड करके देख सकते हो, वैल्यू पुटअप करके पहले एक कर दो, ठीक है। अब यहाँ पे आपको फटाफट मैनुअली करना है, मैनुअली कैसे, ठीक है, सात पंजा पैंतीस हासिल पीछे बच गया दो, उनतीस। उनतीस में सात का अट्ठाईस, एक बच गया, एक में पीछे आएगा आठ, अठारह में कितने गए? सात, चौदह, चार बच गए, चार में फिर एक, सौ सात पंजा पैंतीस, छः बच गए, छः में फिर दो, बासठ तो बासठ में कितना? तेरह, आठ बच गए। तो आठ में फिर पाँच, पिचासी तो ऐसे करना आपको। गेटिंग that एक एक वैल्यू पुट कब करोगे तो जनरली दो तीन मिनट में आपका क्वेश्चन आ जाएगा और श्योर श्योर शॉर्ट के साथ क्वेश्चन हो जाएगा। ठीक है? ये क्वेश्चन बहुत ईजी है और ये थोड़ा टफ है बट ये इसमें एक बेसिक सिंपल LOGIC है, वो आपको मैं बताऊँगा। आपको सबसे पहले क्या करना है कि एक पावर लेके आनी, जैसे थ्री इंटू एक है, इसको आप दस में डिवाइड करो मतलब थ्री की पावर एक को करो, कितना आएगा? अराउंड तीन मतलब जाएगा ही नहीं पहली चीज़, ठीक है? थ्री इंटू टू करो तो नाइन हो जाएगा, नाइन भी नहीं जाएगा, एक नेगेटिव के हिसाब से ले लो, थ्री इंटू थ्री करो आ, कितना आ जाएगा? तीन नौ सत्ताईस सत्ताईस में भी दस का नहीं जाएगा, दस बीस सात रिमाइंडर रह जाएगा, मतलब आपको रिमाइंडर एक लेके आना है। थ्री इंटू फोर करो, मतलब थ्री की पावर फोर, तो three into three into three into three, इसका इक्यासी हो जाएगा, दस के हिसाब से लास्ट में पावर एक आ गया, आपको रिमाइंडर एक लाना है, एक रिमाइंडर आ गया, मतलब इससे जो भी छोटी है ना कि थ्री इंटू फोर बराबर एक आ गया रिमाइंडर, तो इस फोर के हिसाब से इसको देखना है कि 2019 से पहले ऐसी कौन सी टर्म्स है जो एग्जैक्टली फोर से डिवाइड हो, 2016, तो जो 2016 का पावर होगा ना, जैसे जो तीन हज़ार तीन का पावर 2016 होगा ना, वो डेफिनेटली चार से डिवाइड करोगे तो एक ही पावर आएगी उसकी, ठीक है। तो ये क्योंकि डायरेक्टली डिवाइड है तो इसकी पावर एक आ गई है, पीछे कितना पता है, थ्री की पावर बचा है तुम्हारा तीन, तो थ्री की पावर में तीन में कितना आता है, थ्री इंटू थ्री सत्ताईस, तो सात बच गया भाई, सत्ताईस आ जाएगा, दस में भाग दो सात बच गया, तो ये सात तुम्हारा जो रिमाइंडर है वो आ जाएगा। गेटिंग that. इसको एक बार आप दोबारा देखना, पहले क्या करना है कि आपको एक रिमाइंडर पे निकालना है, थ्री की पावर कितने पे एक होता है, जितने पे एक होगा, जैसे थ्री में फोर का एक होता है, that means कि 2016 में इससे जो भी एक टर्म कम जो फोर से एग्जैक्टली डिवाइड हो 2016, तो उसका भी एक आएगा, तो पीछे बचे तीन, तो तीन की घात तीन सत्ताईस, सत्ताईस मतलब बीस और सात, जो अगर आप दस से डिवाइड करोगे तो सात बच जाएगा। गॉट that. तो ये हो गया। उसके बाद चलते हैं ये how many such, हाँ देखो sum of three consecutive integers is equal to their product. ये सेम क्वेश्चन था ऊपर, अगर हमने तुमने अगर उस पर्टिकुलर ध्यान दिया होता उस वर्ड को कि वन टू थ्री है, उसका सम और उसका प्रोडक्ट सेम है, तो इन्होंने बोला है कि कितने पॉसिबल नंबर है, ये तो हो गए एक दो तीन, ठीक है। The three consecutive integers is equal to their product, ठीक है। तो तुम्हारा वन और ये हो गया, ये मतलब एक माइनस वन वाला ले लो, माइनस वन जीरो और वन, ठीक है, ये हो गया। फिर तुम्हारा एक ये ले लो माइनस वन माइनस टू और माइनस थ्री, तो तीन हो सकते हैं, ठीक है। इंटीजर बोला है तो इंटीजर आप माइनस में भी यूज़ कर लोगे। Got that, this is how UPSC repeats question, ठीक है। ये क्वेश्चन ईजी है कि average weight of ABC forty है, ए बराबर बी बराबर सी बराबर फोर्टी है, ठीक है। Average weight of B D E बराबर, जो ये बी है बराबर डी है बराबर ई है, ये है बयालीस के जी, इतना हो गया। And the weight of F is equal to weight of B, मतलब बी और एफ का बराबर है, तो इसमें आप यहाँ पे एफ लिख सकते हो क्योंकि उन दोनों का बराबर ही है ना, तो यहाँ पे भी बी कॉमन है, ठीक है, यहाँ पे एफ लिख लिया तो आपका तीनों दोनों का कर लो, आपका ये क्वेश्चन निकल जाएगा। सिंपल क्वेश्चन था, इनको सबको मल्टीप्लाई करके छः का भाग दे दो, इजी निकल जाएगा। यही बस हैक था कि यहाँ पे वेट ऑफ एक्स बोल रखा है, एफ बोल रखा है बी के बराबर, तो यहाँ पे बी में एफ पुट करके आप देख लो और इन दोनों का वो कर लो, कैलकुलेट करके छः का भाग दे दो। Got that, this is how this particular question is easy. यहाँ पे देखो बिटवीन तीन सोलह, अब आप यहाँ पे देख लो, अब ऐसे मैनुअली बना के देख सकते हो, ठीक है। ये हो गया तुम्हारा पंद्रह और ये हो गया बीस और ये हो गया पच्चीस, ठीक है, पंद्रह बीस और ये पच्चीस। यहाँ पे बोल रहा है तीन सोलह से तीन सत्रह पी एम में बोथ जो आर एंड है और जो मिनट एंड है वो कॉन्साइड करेगा। अब यहाँ पे देखो तीन सोलह और तीन सत्रह के बीच में बोल रखा है, तो तीन सोलह यहाँ पे होगा अराउंड थोड़ा से नीचे, मतलब इस टाइप में आप थोड़ा लेके चलो कि यहाँ पे होगा। और ये बोल रहा है कि जो मिनट एंड है और जो आर एंड है वो कोइंसाइड करेंगे, गेटिंग that. तो जो आर एंड है और जो मिनट एंड है वो कोइंसाइड नहीं करेगा, क्योंकि जनरली अगर तुमने देखा हो एक मिनट पे कौन करता है, जो मिनट एंड है उस पर तुम्हारा सेकंड वाला एंड है वो जो सेकंड वाला आ, आ, जो पर्टिकुलर देखो तीन चीज़ें होती है, एक आर एंड होता है, एक मिनट एंड होता है और एक सेकंड एंड होता है। तो जो सेकंड एंड है वो एक मिनट में पूरा कर लेगा, मतलब जो पर्टिकुलर मतलब एक मिनट जब सर्कल करेगा तो ये जैसे मिनट एंड है तो ये सेकंड एंड है तो ये उस पर कोइंसाइड करेगा, आर एंड तो यहीं पर रहेगा, ठीक है, मिनट एंड उससे ज़्यादा जाएगा, कोइंसाइड नहीं करेगा। आप अगर जनरली उसमें देखना वॉच में तो ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा, ईजी क्वेश्चन था, ठीक है। यहाँ पे देखो 450 और 459 के बीच में टाइम इसने चेंज कर दिया, लेकिन इन्होंने यहाँ पे चेंज दिया कि minute hand and second hand, second hand पूरा साठ करेगा एक मिनट में। तो भाई तुम देखो कि जनरली जैसे तुमने एक चीज़ देखी है कि तीन अट्ठावन हो रखे हैं, तीन उनसाठ होगा, तो मिनट हैंड तो कहाँ कहाँ से कहाँ तक आएगा, मतलब थोड़ा ऐसे होगा, लेकिन जो सेकंड हैंड है वो पूरा घूम के इस पर आएगा, तो वो कहीं ना कहीं कोइंसाइड करेगा। तो वो जो पर्टिकुलरली कोइंसिडेंस वाला है वो मिनट और सेकंड हैंड करेंगे रादर देन मिनट और वो आर एंड वो करेंगे। आपको ये कंसेप्ट पता होता तो इन वैल्यू का कोई आपको फ़र्क ही नहीं पड़ना चाहिए, भले तीन सोलह तीन सत्रह बी पी एम हो यहाँ पे तब भी वो करेगा, ठीक है। ये क्वेश्चन ईजी हो गया। हाँ ये क्वेश्चन बहुत ईजी है, इसमें वो दे रखा है कि पाई चार्ट है, ए बी सी डी की वैल्यू दे रखी है, आपको एक बार ही निकाल लो, उसके हिसाब से आपका क्वेश्चन आ जाएगा। एक बार ट्राई करते हैं। ये ये है pie chart, A B C D E है, ठीक है, in household if B C D E and correspondence to ये दे रखा है, ठीक है, रेस्पेक्टिव एंड then one, हाँ परसेंट क्या दे रखा है, तुम्हें पता है कि ये थ्री सिक्सटी है, और यहाँ पे देखो तुमने आ, एक को दे रखा है नाइन्टी, मान लो ये जो पर्टिकुलर थोड़ा अच्छे से बना लो इसको और जस्ट रफली बनाओ, मतलब ये है नाइन्टी और ये नाइन्टी किसका है, बी का, ठीक है। फिर दे रखा है पचास सी का, ये मान लो पचास सी का, ठीक है। फिर तुम्हारा फोर्टी फाइव, मान लो ये फोर्टी फाइव तुम्हारा डी का और ई का दे रखा है तुम्हारा सेवेंटी फाइव, ठीक है। ये बच कितना गया, टोटल थ्री सिक्सटी होता है तो कितना बच गया, ये नौ और चौदह हो गए, चौदह और तुम्हारा चार अठारह हो गए, अठारह और चार पच्चीस, पच्चीस और एक छब्बीस, दो सौ साठ हो गए, मतलब सौ बचा है, ठीक है, सौ बच गया। आप एक बार इसको अच्छे से कैलकुलेट कर लेना। अब देर का then what is the percentage of expenditure on item A, A का परसेंट क्या है, तुम सौ निकाल लो तीन सौ साठ का, तीन सौ साठ का सौ कितना होगा, तीन सौ साठ है टोटल, उसका सौ परसेंट कितना होगा, ये हट गया, ये हट गया, तुम्हारा हो जाएगा अराउंड जो भी इससे वैल्यू आ जाएगी वो आपका आंसर हो जाएगा। मतलब 360 का आपको 100 परसेंट निकालना है, ठीक है? तो ये क्वेश्चन ईजी हो जाता है आई थिंक बहुत मतलब ईजी क्वेश्चन है, इतना ज़्यादा है नहीं। एक सेकेंड इसको निकाल लेते हैं ना। सौ बटा, ये आई थिंक हाँ ये हट गया, ये हट गया, ये हट गया। नहीं, ऐसे नहीं होगा थ्री सिक्सटी का सौ परसेंट आप एक बार निकाल लेना। ये हट गया, ये हट गया। देन हज़ार में छत्तीस का भाग। फिर आप निकालो। ढाई सौ का हो गया फोर तो आप फोर में भाग दोगे तो ढाई सौ और फोर में इसमें भाग दोगे तो नौ। तो ये क्वेश्चन पर्टिकुलर डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। गॉट दैट तो इतना इजी क्वेश्चन है जस्ट आप वैल्यू पुट करो, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये हो गया। हाँ ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है और सबसे अच्छा क्वेश्चन है, आपको कोई मैथ्स नहीं लगानी है जस्ट एक बेसिक जो LOGIC लगाते हैं ना, वो लगाना है। यहाँ पे देखो let P be the two digit number ठीक है P and and Q be the number of consisting of same digit written in the reverse order मतलब एक जैसे पच्चीस है तो दूसरा बावन है, ये हो गया दो, ठीक है। और यहाँ पे दे रखा कि पी एंड क्यू चौबीस सौ तीस है। अब आप एक चीज़ देखो एंड पी एंड क्यू जब चौबीस सौ तीस दे रहा है मतलब जो पी एंड क्यू जो डिजिट है ना, वो पचास के अराउंड है, पचास इंटू पचास लेके कितना होता है, पच्चीस होता है। तो मतलब ये जो दो डिजिट है ना, ये इसके अराउंड ही है, पचास के अराउंड है कहीं कहीं। तो मैं इतना बेसिक तो LOGIC तुम्हारा लग गया होगा ना कि ये चौबीस सौ पचास दे रखा है, मतलब अगर हज़ार दिया होता तो हज़ार में क्या होता, मतलब पच्चीस नहीं तीस के अराउंड है, तीस इकतीस बत्तीस के अराउंड कुछ टर्म्स होगी, गेटिंग दैट. तो इन्होंने दे रखा कि पी एंड क्यू है चौबीस सौ तीस, तो कुछ ना कुछ पचास के अराउंड ही होगी। आप एक बार लेके चलो, पचास इंटू जीरो पाँच ये नहीं होगा, ठीक है। आप इक्यावन इंटू पंद्रह करो, ये भी अराउंड पाँच सौ और पंद्रह सौ होगा, ठीक है। फिर आप बावन इंटू पच्चीस करो, ये भी अराउंड पाँच सौ बीस, पाँच सौ बीस और आ, कितने हो जाएंगे दो सौ साठ, तो ये भी नहीं बैठेगा। <coughs> फिर आप तिरपन इंटू पैंतीस करो, ये भी नहीं बैठेगा, पाँच सौ तीस इंटू तीन, तो ये हो जाएगा पंद्रह सौ, सोलह सौ तुम्हारा बीस, ये भी नहीं बैठेगा। अब आप करो चौवन इंटू पैंतालीस, ये देखो ये एग्जैक्टली चौबीस सौ तीस बैठ रहा है, गेटिंग दैट. तो आपको क्या करना है, एक बेसिक कॉमन सेंस लगाना है कि क्या है। अब इन्होंने बोला कि what is the difference between P and Q, no difference आ गया। अगर आपको ऐसे नहीं करना है तो इसको प्राइम फैक्टराइजेशन कर सकते हो आप। प्राइम फैक्टराइजेशन मतलब चौबीस सौ तीस है तो चौबीस सौ तीस को एक बार ब्रेक करो, मतलब चौबीस सौ तीस को ऐसे ब्रेकअप कर सकते हो, चौबीस सौ तीस है, ठीक है। इसको जैसे छः इंटू फोर हो गया, इसको दस इंटू तीन हो गया, फिर आप इसको और करो two into three plus two into two plus five into two and three, ठीक है। अब यहाँ से आप एक चीज़ देखो, two into three six, six into two eight, and एक सेकेंड इनको वो करना पड़ेगा, आ, तुम्हारा फाइव हो गया, हाँ फाइव इंटू थ्री पंद्रह, पंद्रह इंटू थ्री पैंतालीस, पैंतालीस। अब पीछे वाले उनको देखो, two into three, two into two four, four into eight, eight into two सोलह सोलह एंड आई थिंक सोलह इंटू एक और तीन बच जाएगा, ये बच गया तीन, सोलह इंटू तीन आई थिंक एक सेकेंड इसका अच्छे से करोगे तो आपका एक टर्म आ जाएगी फोर्टी फाइव और दूसरी आ जाएगी फिफ्टी फोर एक सेकेंड इसको अच्छे से करते हैं हाँ ये हो गया तुम्हारा टू एंड थ्री ये हो गया टू एंड टू ये हो गया तुम्हारा फाइव एंड टू एंड ये हो गया थ्री ठीक है, अब एक चीज़ देखो, ये हो गया दस एंड इसको दस मत करो, ये हो गया पंद्रह, एक सेकेंड ये पंद्रह और पंद्रह इंटू ये तीन पैंतालीस, एक टर्म आ गई इंटू अब आप इसका करो two into two four four into two eight eight into two सोलह एंड एक सेकेंड इसका कुछ ना कुछ गड़बड़ बैठ रहा है मतलब इसको प्राइम फैक्टराइज करोगे तो आपका आंसर निकलेगा अराउंड जो फिफ्टी फोर है और फोर्टी फाइव है, उसके बेसिस पे। इसका मैं और एक्सप्लेनेशन नीचे डाल दूँगा डिस्क्रिप्शन में, एक बारी देख के अच्छे से। बट ये है कि आपको जब भी इतना दिया है कि चौबीस सौ पच्चीस दिया मतलब पच्चीस सौ के अराउंड वैल्यू है। पच्चीस सौ के अराउंड अगर आप देखोगे तो पचास के अराउंड है तो आप एक बारी फोर्टी नाइन नाइन्टी फोर करके देख लो मतलब सॉरी इक्यावन और पंद्रह करके देख लो, फिर आप बावन और पच्चीस करके देख लो तो लगभग आपका क्वेश्चन ऐसे निकल जाता है। ईजी क्वेश्चन है और आई थिंक आपका हो जाएगा। गेटिंग दैट ये हो गया। उसके बाद आप आओ इस पर ये क्वेश्चन बहुत ईजी है, इसमें हमेशा ऑप्शन का वो लेना है आपको कि यहाँ यहाँ इन सबको ऑप्शन को एक्सप्लोर करो, रिमाइंडर तीन किसका आता है वो निकल जाएगा। पहले आप जैसे पंद्रह से कर लो तो पंद्रह से करोगे तो कितना बैठेगा, एटीन से कर लो, कहीं ना कहीं इशू होगा, तो ऑप्शन से ही ये क्वेश्चन होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन सबसे ईजी है। इसमें आपको क्या देखना है कि हमेशा ये क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अच्छा क्यों है? क्योंकि एक चीज़ देखो, two candidate X and Y contested in election, अस्सी percent of the vote cast their vote and there were no valid votes, मतलब अस्सी परसेंट वोट टोटल पड़े, ठीक है, मतलब बीस परसेंट वोट पड़े ही नहीं है। There was no NOTA, none of the above option, cast their vote and there was no, ठीक है। X got fifty percent, fifty six percent vote and won by forty, ये जो फोर्टीन हंड्रेड फोर्टी वोट है, मतलब इसमें क्या हुआ, छप्पन परसेंट इसको वोट मिले और दूसरे को मिल जाएँगे फोर्टी फोर परसेंट वोट। तो ये अगर चौदह सौ चौवालीस से जीता है, मतलब ये जो गैप कितना आ रहा है तुम्हारा, बारह बारह परसेंट आ रहा है, इसमें बारह परसेंट का भाग दो, एक की वैल्यू आ जाएगी एक सौ चौवालीस, मतलब बारह होता है, एक सौ बीस, इनको मल्टीप्लाई कर लो, इन दोनों की वैल्यू आ जाएगी। What is the total number of voters in the voter list, ठीक है। <clears throat> तो इनको इनके मल्टीप्लाई करोगे, जैसे ये करोगे छप्पन, ये आप ऐसे ही कर लो ना, एक सौ एक सौ बीस वैल्यू आई है इनकी, जो बारह परसेंट है उनकी अराउंड, हाँ बारह परसेंट की वैल्यू आई एक सौ बीस, तो एक परसेंट की तुम्हारी वैल्यू आ गई, ये हट गया, एक सेकेंड, हाँ दस आ गई है, तो तुम अस्सी परसेंट की आ गई तुम्हारी आठ हज़ार और बीस परसेंट बोल रहा है, तो आठ हज़ार के बीस पे ये हो गया तुम्हारा, आ, एक बारी इसको चेक कर लेना, मतलब ये जैसे चौदह सौ है, ये तुम्हारा बारह परसेंट बढ़ रहा है, तो इसको अस्सी परसेंट करो, तो चौदह सौ चालीस बराबर बारह परसेंट बैठ रहे हैं, इसको अस्सी परसेंट करो एंड देन इसको हंड्रेड परसेंट करो, क्योंकि बीस परसेंट वोट नहीं पड़े। इन्होंने बोला है कि वोटर लिस्ट में टोटल वोट कितने थे, गेटिंग दैट. फिर इसको कन्वर्ट कर देना तो आपका अराउंड आंसर बैठ जाएगा, एक सेकेंड, फोर्टी फोर्टीन फोर्टी है इंटू ये परसेंट परसेंट बैठ रहा है बारह परसेंट, ठीक है, एक सौ बीस बैठ रहा है, एक सौ बीस बैठ रहा है एक परसेंट का। <coughs> तो अस्सी परसेंट हो गया तुम्हारा, ये छिन्नू सौ वोट हो गए, ठीक है? छिन्नू सौ बोल रहा है अस्सी परसेंट, ठीक है? तो ये आ गया छिन्नू सौ वोट अस्सी परसेंट के, लेकिन ये फोर वो रेशियो में है, ठीक है? फोर रेशियो में है तो एक रेशियो का आ गया चौबीस इंटू आपको पाँच रेशियो में करना है तो बारह हज़ार वोट हो गए टोटल, क्योंकि इन बीस को भी ऐड करना पड़ेगा ना, ये जो बीस है। अब आपको समझ आया, एक बारी मैं फिर से एक्सप्लेन कर देता हूँ जल्दी जल्दी। इन्होंने बोला है कि अस्सी परसेंट वोट पड़े हैं, बीस परसेंट नहीं पड़े, उसमें इस बंदे को सिक्सटी परसेंट वोट मिले तो इसको फोर्टी परसेंट मिल जाएँगे। और इन्होंने बोला ये जीता किससे चौदह सौ चालीस से जीता है, मतलब बारह परसेंट जीता है, तो बारह परसेंट की वैल्यू है चौदह सौ चालीस, तो अस्सी परसेंट मतलब टूटे हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, तो तुम्हें हंड्रेड परसेंट निकालो ही मत, तुम ये निकालो कि एक परसेंट की कितनी वैल्यू होगी, एक परसेंट की बारह वैल्यू होगी, एक सौ बीस होगी सॉरी, तो एक सौ बीस के गुणा करोगे कि अस्सी परसेंट की वैल्यू कितनी आएगी, तो ये आ जाएगी छिन्नू सौ। अपने को बोल रहा है वोटर लिस्ट में टोटल वोट कितने थे, तो ये बीस परसेंट भी ऐड करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा तुम्हारा बारह हज़ार, चौबीस हो जाएगा एक यूनिट का वेट। गेटिंग दैट? <clears throat> ये हो गया ईजी क्वेश्चन था आई थिंक। फिर आते हैं इस क्वेश्चन पे। आई थिंक ये भी क्वेश्चन ईजी है। ये ये क्यों ईजी है, यहाँ पे देखो, हमेशा इस टाइप के क्वेश्चन में डरना नहीं है। A person X wants to distribute some money, ठीक है, छः बच्चों के जो भी आ, उनमें डिस्ट्रीब्यूट करना चाह रहा है। सपोज ए ट्वाइस कर रहा है, ठीक है, बी ट्वाइस थ्राइस कर रहा है, सी मतलब ये वैल्यू दे रखी है। लास्ट में देखो and six time of F, मतलब कौन कर रहा है, ए, ए उसकी बी की ट्वाइस कर रहा है, सी की थ्राइस कर रहा है, इसकी डी की फाइव कर रहा है, लेकिन एफ की सिक्स टाइम कर रहा है। मान लो एफ एक है तो ए हो जाएगा सिक्स। इतना समझ आ गया कि six time of F and five times of E, E के फाइव टाइम्स है, ठीक है। तो आप मान लो कि एक मिनट ए के हिसाब से लेके चलो आप, <clears throat> पहले ए की वैल्यू मान लो आप, मान लो हाँ एक मान लो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो suppose A gets the twice number of vote pens received by B, तो बी हो गया पॉइंट पाँच। अब देखो and thrice of the C, thrice of the C करना है तो इसकी वैल्यू तीन कर लो, तो इसकी वैल्यू वन पॉइंट फाइव, इसकी वैल्यू एक। समझ भाई, ए बी क्वेश्चन के हिसाब से आप चेंज करते रहो। ये हो गया मतलब ईजी के लिए, ठीक है। फिर बोल रहा है कि four times of D, four times of D कितना होगा, यहाँ पे पचहत्तर हो जाएगा, पॉइंट पचहत्तर, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, तीन सौ, ठीक है, ये इतना वैल्यू आ गया। एंड लास्ट में है फाइव टाइम्स ऑफ तुम्हारा ई, ई अब ई का फाइव टाइम्स है, फाइव टाइम्स के हिसाब से इसमें आ, तीन का पाँच में भाग दो, तुम्हारा अराउंड आ जाएगा पॉइंट सिक्स, ठीक है। इनको एक बार मल्टीप्लाई कर लो, मतलब आ, किसी पर्टिकुलर पाँच से कर दो, तो पाँच तिरी पंद्रह, इसका पाँच से मल्टीप्लाई करोगे तुम्हारा साढ़े सात आ जाएगा, इसका पाँच आ जाएगा, और इसका पाँच से मल्टीप्लाई करोगे तो तुम्हारा पच्चीस, पच्चीस दो, पैंतीस और दो तीन पॉइंट पचहत्तर आ जाएगा, और इसका पाँच मल्टीप्लाई करोगे तो तुम्हारा तीन आ जाएगा, ठीक है। एक सेकेंड, तीन। फिर बोल रहा है कि <clears throat> and the six time of F, F का सिक्स टाइम है तो पंद्रह सिक्स टाइम कितना होगा, अराउंड छः का भाग दो, तो दो, दो एंड तीन बच गए तो दो पॉइंट छः अराउंड इतना आएगा। इनको एक बार रेशियो में कन्वर्ट कर दो, रेशियो में कन्वर्ट करके फिर सिक्स का वैल्यू एग्जैक्टली आपको पता चल जाएगा। गेटिंग दैट, जैसे जैसे बोल रखा है वैसे वैसे एक सिंपल वैल्यू लेके उसके हिसाब से करते जाओ तो अराउंड आपका क्वेश्चन निकल जाएगा ऐसे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ईजी है।
ये क्वेश्चन देखो, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बड़ा है बट एक एक चीज़ आपको दे रखी है। यहाँ पे देखो Z purchased eight notebooks more than X did मतलब जेड कितने करिए X plus eight sorry Z purchase more हाँ जेड प्लस एट बराबर एक्स ठीक है, ये वैल्यू आ गई। P and Q together purchased इक्कीस पी प्लस क्यू बराबर इक्कीस, ये आ गया। <clears throat> Q purchased five more less notebook than P मतलब तुम्हारा जो क्यू है, वो उसने पी से पाँच कम करी है। तो मान लो ये क्यू माइनस पाँच बराबर पी मतलब क्यू ने कम परचेज करी है। X and Y together purchase अट्ठाईस एक्स एंड वाई बराबर अट्ठाईस, ठीक है। P purchase five notebook more than X did मतलब पी प्लस फाइव बराबर एक्स अब यहाँ से आपको क्या करना है कि कहीं ना कहीं इन्होंने वैल्यू दे रखी होगी जो आपकी निकलेगी, ठीक है। अब एक चीज़ देखो, <clears throat> यहाँ पे बोल रखा है कि 21 यहाँ पे ये एक वैल्यू देखो, यही बस पूरे क्वेश्चन का हिंट है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? पी और क्यू ने 21 करी है और क्यू कर रहा है पाँच से कम तो जो पाँच होगी ना वैल्यू वो दोनों में से हटा दो 21 में से पाँच हटाओ, सोलह है। मतलब इस पर्टिकुलर पी और क्यू की वैल्यू क्या आ जाएगी? आठ आठ आ जाएगी, लेकिन पाँच उसने ज़्यादा कराए। कहाँ, किसने ज़्यादा कराए पाँच? पी ने ज़्यादा कराए, ठीक है। तो पी की वैल्यू आ गई तेरह, आपको समझ आया होगा ना कि पी एंड क्यू का इक्कीस है, ठीक है। और ये बोल रहा है पाँच कम है तो इसमें से पाँच हटा दो, जो क्यू का कम है मतलब पी का ज़्यादा है, बाकी पीछे कितना रहा सोलह, वो दोनों का बराबर हो जाएगा आठ। तो पी का जो वैल्यू आया है वो आ गया तेरह, क्यू का आ गया है आठ, ठीक है। अब यहाँ पे सेटअप करके देखो सारी जगह के, यहाँ पे पी प्लस पाँच दे रखा है एक्स, पी प्लस पाँच कितना हो गया? एटीन हो गया एक्स, ठीक है। फिर बोल रखा है X Y, X plus Y अट्ठाईस है, तो एक्स अठारह है तो वाई हो गया दस तुम्हारा, ये हो गया। उसके बाद तुम इस ऑप्शन में आओ, और क्या बचा है, पी क्यू एक्स वाई हो गया, जेड देखो जेड प्लस आठ बराबर एक्स है, तो एक्स कितना है, अठारह है, तो तुम्हारा जेड कितना हो जाएगा छब्बीस। अब इनको एक बार वो कर लो, सबको जोड़ लो, तो अराउंड इनका कुछ आएगा जो भी आ, मतलब इसके हिसाब से आपको करना है कि यहाँ पे जो दे रखा है उसके हिसाब से आप ब्रेकअप करते जाओ। यहाँ पे पी एंड क्यू की वैल्यू आ जाएगी, फिर क्यू एंड पी की वैल्यू यहाँ से पुटअप करके निकालो, टोटल I think forty five है ऐसा कुछ आएगा, तो उसमें मल्टीप्लाई करके आपका एक बार देख लेना, तो आपका ये क्वेश्चन ऐसे निकल जाएगा। मतलब आपको पी एंड जो क्यू है उसकी वैल्यू निकालती है, क्वेश्चन निकल जाएगा, ठीक है। हाँ ये क्वेश्चन ईजी है, आई थिंक आपको मैनुअली करोगे तो ये बोल रखा है कि A B C are three places such that there are three different ways roads from A to B, मतलब ये मान लो ए एक दो तीन, ये बी, ठीक है, डिफरेंट रोड्स फ्रॉम, हाँ, and four different roads from B to C, एक दो तीन चार, ये तुम्हारा सी, ठीक है।
And three different roads from A to C मतलब ए टू सी का वे है एक, दो, तीन, ठीक है? ये परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन का क्वेश्चन है। How many different ways how many different ways can one travel from A to C using these roads A to C बोल रहा है ए टू सी बोल रहा है तो अब कैसे जाएगा? पहले यहाँ से जाएगा, एक, ये एक हो गया, ये दो, ये तीन, चार हो गया, ठीक है? फिर देखो, पाँच, छः, सात, आठ से चला जाएगा, फिर नौ, ये नौ, दस, ग्यारह, बारह तो ये हो जाएँगे बारह रास्ते। फिर तुम देखो, फिर और ए एंड सी कैसे जा सकता है? ये तेरह, चौदह, पंद्रह पंद्रह वे में जा सकते हैं। मतलब ये परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन का क्वेश्चन है और इजी क्वेश्चन है। इसको आप एक बार अगर ऐसे करके देखोगे तो आपका क्वेश्चन निकल जाएगा। गॉट that फिर ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है। इस क्वेश्चन में देखना है, देखो। ये बोल रहा है कि A has some coins he gives half of the coins and two more to B ठीक है? B gives half of the coins and two more to C आपको नहीं पता है C gives half of the coins and two more to D and the number of coin D has now is the smallest two digit number two digit number smallest है दस। ये एक गिवन है, इसको लिख लो। ये है डी अब देखो C gives half of the coins and two more to D half of the coins two more है मतलब टू लेस कर दो आप एट हो गया, और इसका हाफ़ है मतलब ये सोलह है। देखो, सोलह का हाफ़ कितना होता है? आठ। भाई, ये क्या बोल रहे हैं? ये particular C gives half of the coins plus two more to D तो इसका हाफ़ सोलह का हाफ़ कितना हो गया? आठ। आठ प्लस दो, दस। मतलब आपका सी का वैल्यू आ गया सोलह। समझ आया आपको? ऐसे करना मैन्युअली ठीक है, अब आप जाओ। And B gives half of the coins and two more to C मतलब इसका चौदह, भाई टू मोर दे दिए तो पीछे बच के चौदह चौदह का डबल उसके पास है अट्ठाईस तो जो सी के पास है वो अट्ठाईस है, ठीक है? और उसके पास में तुम्हारा ये हो गया डी ये हो गया सी एंड ये हो गया बी अब ए के पास कितना होगा? छब्बीस छब्बीस मतलब बावन, दो कम कर देगा। अब इनको आप देख लो कि does A does है इन द बिगनिंग ये बावन में थे, अब इसको सॉरी बावन थे तो इसको एक बार आप टैली कर लोगे तो ये क्वेश्चन सबसे ईजी क्वेश्चन था, ऐसे निकल जाता। Got that I hope you understand the concept ये इजी क्वेश्चन है। ये इजी क्यों है? देखो, यहाँ पे एक ए बड़ा है, यहाँ पे A B A B just एक एक लाइन ऐड हो रही है A B C A B C फिर आपका हो गया ए बी सी डी तो इसका मतलब क्या हो रहा है? कि वो क्या बढ़ा रहे हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच बढ़ा रहे हैं। मतलब ऐसे ही तो बढ़ा रहे हैं ए बी सी डी ठीक है? और बोल रहा है हंड्रेड प्लेस पे कौन सा होगा? तो हंड्रेड प्लेस पे क्या होगा? आप अगर छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, अपना बारह, तेरह करोगे तो तेरह इंटू कितने हो जाएँगे? <clears throat> मतलब तेरह इंटू तेरह तक अगर तुम कैलकुलेट करोगे तो ये नाइन्टी वन टर्म्स हो जाएगी। मतलब आप तेरह तक करना। फिर क्या करना? फिर वापस से स्टार्ट होगा। मतलब तेरह के बाद फिर से जो आगे वाली टर्म होगी उसमें होगा। जैसे देखो, चार में डी तक आया तो पाँच में ई तक आया। तो तेरह के बाद क्या होगा? नाइन्टी वन टर्म्स में जो नाइन्टी टू होगा वो ए होगा। Ninety three B C D E F G H I J K. अब देखो, ये क्वेश्चन कुछ नहीं है, बस नंबरिंग का इन्होंने कैलकुलेट करवाना था और ए बी में दे दिया। अब देखो, ये 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100 आई देखो, आपका आई आंसर है। तो this is how this is question, this particular question is most easiest one. अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाते तो ये क्वेश्चन आपका ऐसे निकल जाता। Got that.
आ, ये क्वेश्चन आई थिंक <clears throat> हाँ ये क्वेश्चन दे रखा है on a one side of a एक ये कितना है लॉन्ग रोड मतलब एक हज़ार दस मीटर लॉन्ग रोड है, एक किलोमीटर है तो एक हज़ार दस मीटर हो गई। एक सौ एक पैरेलल, एक सौ एक पैरेलल है मतलब तुम्हारा अराउंड आएगा <clears throat> सौ ट्रीज आएँगे जितने भी आएँगे, लेकिन एक आपको इतना पता चल गया है कि ये बैठेगा अराउंड दस, हाँ दस जो सेंटीमीटर है उसके हिसाब से टेन पॉइंट एक के हिसाब से तुम्हारा वो बैठेगा, एरिया बैठेगा, ठीक है, इतना आ गया। अब एक चीज़ देखो, मतलब तुम्हें एक हज़ार जो दस है उसमें भाग देना है एक सौ एक प्लांट का, जो इनके बीच का डिस्टेंस है वो कितना आएगा, इतना आपको समझ आ गया, इतना समझ आ गया। लेकिन यहाँ पे जो ट्रिक है वो कहाँ पे है, ट्रिक मतलब माइंडसेट कहाँ पे लगेगा कि ये जितना आप अगर मल्टीप्लाई करोगे तो एक में वो गैप आ जाएगा आपका, अराउंड दस गैप आ जाएगा, ठीक है। इन्होंने बोला है कि on a one side of a इतनी किलोमीटर लॉन्ग रोड है, इतने प्लांट ट्रीज करने हैं, ठीक है, इक्वल डिस्टेंस के, इक्वल डिस्टेंस के करने हैं, मतलब एक चीज़ देखो, <clears throat> पहला प्लांट लगेगा, फिर दूसरा, फिर तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, इनका इक्वल डिस्टेंस है। और इक्वल डिस्टेंस ये कितना बोल रहा है, दस के हिसाब से, क्योंकि तुम इन पे इसका भाग दोगे तो दस प्लांट का आ जाएगा, दस दस दस, ये हो जाएगा, ठीक है, ये हो गया। अब तुम उस बेसिस पे जाओ कि तुम्हें क्या करना है कि इन्होंने बोला है कि भाई चार, देखो what is the total distance between five consecutive plants, एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच प्लांट यहाँ तक हो गए हैं, मतलब प्लांट कितने हैं, एक सेकेंड, हाँ एक दो तीन चार पाँच, तो डिस्टेंस कितना हुआ दस बीस तीस चालीस। ये क्वेश्चन ऐसे निकल जाता, गॉट इट. तो ये क्वेश्चन ईजी था, निकल जाएगा। <clears throat> ये क्वेश्चन सबसे ईजी है। देखो the an the increase in the price of a certain item was पच्चीस परसेंट, हमने देखा पच्चीस रेशियो चार में टूटा है, पाँच परसेंट पच्चीस हो गया, ठीक है। Then the price was decrease by दस परसेंट, दस बीस परसेंट, तो बीस कितना होगा, पाँच का चार, सेम चीज़ है, पाँच के रेशियो में टूटा इस बार लेकिन चार हो गया। अगर तुम करोगे सौ का अस्सी तब भी ये सेम वैल्यू आ जाएगी। फिर है then again increase by ten, तो टेन मतलब इंक्रीज हो गई। अब बोल रहा है what is the resultant increase in the price, अब कैसे बढ़ेगी, ये कितना हो गया बीस, बीस इंटू दो दो सौ, यहाँ पे देखो चौवालीस, चौवालीस इंटू पाँच, ये हो गया तुम्हारा बीस, चार पंजा बीस, सॉरी एक सेकेंड, चौवालीस इंटू पाँच, ये हो गया बीस और दो, दो सौ बीस, दो सौ बीस मतलब दो सौ पे बीस परसेंट बढ़ा है, तो दो सौ का बीस परसेंट कितना है, इजी क्वेश्चन था, दस परसेंट, ये हो जाता क्वेश्चन, ठीक है। मतलब आपको समझ आया, वही करना अपना रेशियो वाला। तो 200 पे 20 परसेंट बढ़ गया, तो 200 का 20 परसेंट कितना होगा, 200 का जो 10 परसेंट होगा, सॉरी 200 का 10 परसेंट बीस हो जाएगा, और 20 भी बोल रखा है, तो ये क्वेश्चन ईजी था, ऐसे निकल जाता, ठीक है। अब देखो in a tournament of chess, आपको नहीं पता है, having 150 entrants, a player is eliminated whenever he loses a match, मतलब दो बंदे खेल रहे ए एंड बी, ठीक है, तो एक बंदा एलिमिनेट हो जाता है, मतलब ए बी जीत गया तो ए एलिमिनेट हो जाएगा मान लो। It is given that no match results in the tie और ड्रॉ, नहीं होगा ड्रॉ और टाई। अब आप एक चीज़ देखो, मान लो कि पहला मैच खेला ए और बी ने, या फिर एक देखो ए एंड दो ने खेला है, मतलब मान लो कि एक से पचास तक ऐसे गिनती के वर्ड से वन एंड टू ने खेला है और वन टू जीत गया, वन हार गया तो वन बाहर हो गया। फिर टू एंड थ्री ने खेला तो उसमें क्या हुआ, टू हार गया तो टू बाहर हो गया। ये बोला ना कि जब वो मैच लूज करता है तो वो एलिमिनेट हो जाता है। फिर थ्री एंड फोर ने खेला है, थ्री जीत गया या फोर जीत गया, एक बार हो गया। मतलब एक मैच खेल रहे हैं एक बार हो रहा है, एक मैच खेल रहे हैं एक बार हो रहा है, एक मैच खेल रहे हैं एक बार हो रहा है। तो वन फोर्टी एट मैचेस में वन फोर्टी एट पीपल बाहर हो गए। तो मैं अगर समझ आया तो ये पर्टिकुलर कंसेप्ट कि एक मैच खेलोगे, जैसे ए एंड बी मैच खेलेंगे तो ए बार हो जाएगा, बी एंड सी में अगर कोई भी जीता है तो जीतेगा तो वो अंदर ही रहेगा, लेकिन जो हारेगा वो बाहर हो जाएगा। तो 148 मैचेस में 148 लोग बाहर हो गए, लेकिन 149 जो मैच होगा ना वो 149th और 150th people के साथ होगा। इन दोनों में मान लो कि 149th जीत गया, मतलब जो भी टर्म है वो जीत गया बंदा, तो पीछे बच गया एक, एक तो किसी के साथ मैच लड़ नहीं सकता ना, तो टोटल मैचेस होंगे 149। समझ आया लॉजिक? बहुत सिंपल है, आपको बस ऐसे सोचना है कि दो बंदे लड़ेंगे तो एक बार हो जाएगा, दूसरा जीत जाएगा। सेकंड मैच में क्या होगा, हर मैच में ऐसे ऐसे करते करते 148 तक 148 लोग बाहर हो जाएँगे, लेकिन लास्ट में दो टीमें ही बचेगी, तो दो टीमों के बीच में एक ही मैच पॉसिबल है, तो 149 हो जाएगा। गॉट that? ये सेम क्वेश्चन था, आ, ये हमने ऑलरेडी ऊपर डिस्कस कर रखा है कि वो कैसे इंप्लीमेंट होगा। ये इजी क्वेश्चन है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे सीरीज क्या कर रही है, 20 से 10 हुई है, 10 से 10 रह रही है, मतलब कुछ ना कुछ पॉइंट्स में होगा। ये डिट्टो क्वेश्चन UPSC ने पीवाईक्यू में पूछ रखा है और 2021 में I think ये फिर से पूछा है। यहाँ पे देखो पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करो, 20 का पॉइंट फाइव दस, देखो पॉइंट फाइव फिर एक, फिर एक पॉइंट पाँच, ये सीरीज बढ़ रही है, दो, फिर दो पॉइंट पाँच। अब देखो आप यहाँ पे पॉइंट जीरो पॉइंट फाइव से करो तो टेन आ गया, फिर एक से करो दस आ गया, एक पॉइंट पाँच से पंद्रह आ गया, फिर दो से करो तो पंद्रह से तीस, ढाई से करो तो पचहत्तर, अब तीन से करना है, पचहत्तर इंटू तीन तुम्हारा हो गया पैंतीस, सात तीन इक्कीस और तीन चौबीस, तो अराउंड टू ट्वेंटी फाइव बैठेगा। पचहत्तर इंटू तीन अगर आप करोगे तो टू ट्वेंटी फाइव बैठ गया। गेटिंग that? तो this is how you need to solve with this particular question कि देखो पचहत्तर इंटू पाँच, पचहत्तर इंटू हाँ तीन करना है सॉरी, तो ये हो गया तुम्हारा पाँच त्रि पंद्रह हासिल एक, तुम्हारा सात त्रि इक्कीस और एक बाईस, दो सौ पच्चीस। तो यहाँ पे क्या सीरीज़ बढ़ रही है, पॉइंट फाइव से गुणा किया है, फिर वन से गुणा किया है, फिर वन पॉइंट फाइव से गुणा किया है, फिर तुम्हारा टू से गुणा किया है, फिर टू पॉइंट फाइव से गुणा किया है, फिर थ्री से किया है। गेटिंग that? तो ये क्वेश्चन ऐसे हो जाता, ठीक है। तो I think जो फिफ्टी क्वेश्चन थे वो मैंने डिस्कस कर लिए हैं। अगर और मेरे को नीड पड़ी तो मैं कर लूँगा, बट प्लीज़ मेक श्योर कि आप उन चीज़ों पे कंसेप्ट काम करो। एक इमेजनरी वैल्यू वाले पे एक ये हो गया कंसेप्ट। दूसरा कंसेप्ट क्या है कि आपको हमेशा रेशियो प्रोपोर्शन में काम लेना है कि अगर 40 परसेंट बढ़ रहा है तो रेशियो कितना बढ़ेगा, मतलब वो रेशियो टूटा है 2.5 के हिसाब से। गेटिंग that? 2.5 के हिसाब से मतलब 40 कितना है, पाँच का कितना होगा, सात होगा 40, मतलब रेशियो किसमें टूट रहा है, एक तरीके से वो 20 वाले कंस्टिट्यूट में टूट रहा है लेकिन दो के हिसाब से टूट रहा है। गेटिंग that? फिर तीसरा हो गया कि आपको ऑप्शन एक्सप्लोर करना है, ठीक है। तो इतना I think ये इतना अगर आप करके चलोगे तो आपके 20 से 25 क्वेश्चन इजीली जो मैथ्स और रीजनिंग वाले सॉल्व हो जाएँगे। और पीछे पैसेज के लिए मैंने सेपरेट वीडियो डाल रखा है तो वहाँ से जाके आप वीडियो वो देख सकते हो कि पैसेज को कैसे जो पैसेज में मार्किंग है उसको कैसे बढ़ाना है। And this particular video is all about these three things कि इमेजनरी वैल्यू कैसे लेनी है रेशियो प्रोपोर्शन में कैसे खेलना है प्लस ऑप्शन कैसे एक्सप्लोर करने हैं, ठीक है? तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में and thank you so much for the watching.